प्रथमों बंदनाया पकी, राखों सभा में लादा सागर समसंसार में अबनाव फसी मजबार पकड़ बाह महिं उभार लीजै सत्गुरु ये सरकार सत्गुरु स्वामी दीन बंधु अभु सदा जुकईबे मात दुखिया उपर दया करो प्रभु अभु जय हो दीना नाथ कर पूर्ण गर्वरम करुण आवतारम अर संसार सारम हुजिगेंद्र हारम सता बसंतं हिदलार भिंदे भवम भवानी सहितं नमानी बिनती है मारी मा सुनलो पुकारी मा अरश्वर दोस्वारी ये माता है सरस्वती तुम्हीं बीडा वाली तुम्हीं दुर्गा काली तुम्हीं सत्ति साली हो माता है सरस्वती तुम्हीं बीडा को पजाती हो माता है सरस्वती बैठ सारवे कंठ पे मा कर से वक्ता तुम्हीं पुस्त्रोता आजने यहां वही सब को मेरा प्रडाम अच्छा बाबू जी आज इस पावन भूमी पूरण पूर संकर पूर कि पावन धर्ती को कोट कोट नमन बंदन है उपस्थित यहां पर हमारे मुकदर के मालिक सम्मानित आप भगवान रूप जनता जनारदन के पाव छूके प्रडाम कर थे आसिर बाद के प्रतिक्छाबा पिता तुल बजुर्ग हमूर नुजवान साथी देश के भगिस करवधार बच्चे जहां तक मेरी यवाज जाती हो सम्मानित सभी ग्राम वासियों काता है दिल से हार दी कि स्वागात अभिनंदन योम बंदन करते हैं जैसा कि आज बड़े हर सुल्लास का दिन है घर में सीता रूपी बहुक आगमन हुआ तमाम पास्परदोस के संभानित भाई लोग घर परवार नात्रिस्तेदार लोग सभोजन प्रसाद किये बर और कन्या को आसिरबाद पुरदान किये और आप सबके मनुरंजन के लिए बिरहा का कारीकरम रखा गया समाज के सम्मानित छेतर से सम्मानित परमादरन आप स्री प्रत्मी पाले आदो जी घर मालीक महोदे जिनके हाँ ये कारीकरम हो रहा है आप रती पाले आदो जी अहन तो आपके घर के पड़ोस के ही नाम परचे तो सब जनते ही है आपके भाई ही सिता राम यादो एउम पार्टी की तरफ से सबका स्वागत है भगल की सम्मानित मसुहूर गाई का पुजाला यादो आजमगड सरप्रथम जैसा की हमारी संस्कृति है हमारे पूरबजो की देन है हम किसी भी सुवकार करने से पहले अपने इश्टदेव की अराधना वंदना से सुरुआद करते हैं तो सबसे पहले चार लाइन के माई के सुती वंदना है कहना है माश्टर जो जो क्या बत है जा हो जा हो वाब भरवान मरा तबियत बाद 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 है जा हो मुरली वाले बड़ी पुराम धुन माश्टरी सारा किये सिटी था में रहा भाई अब है बजाया सिटी गी तुहे बहा अखिया में कजरा कोई प्रेमी अपने महाशुका से कहता है क्या कहता है अखिया आने कजरा किसी आके कजरा कहीले सयदी यारी बाद बोरी इसी भाव में भक्त बंदन करता है भाईयन के अगवा खाण यही कुछ सूझत नाहम गाई का बस बाते सहारा पाईयन के अग्रा पाईयन के अग्रावा बस बाठे सहारा माई का माई का तुम्हों याद साथी महापारी हो तुम्हों याद साथी महापारी हो माई याद मबाडी उपूर्तारी हो माई तेरे सच्चे दर्बार में पूरा सोंसा और खाली जोली लेके खड़ा है आपकी दया की मांग है जग दूरे भिखियां ए माई जग दूरे भिखियां मागतबा हम माई में सकू चाई का बस बाते सहारा माई तर्बा जग दूरे भिखियां मागतबा हम मागई में सकू चाई का बस बाते सहारा माई का माई का धन है मा पूरे संसार को ग्यां देने वाली मा तेरी महिमा पार है हाँ माई हम सब तो माया अध्यानी है हम अध्यानी है हम अध्यानी है पर्यापत जग कल्यानी है हम पर मैया दया द्रिष्टि करो हम पर जननी दया द्रिष्टि करो तूजे पर द्यान लगाई का बस बाते सहारा अगले बंद में दास कहता है मा से अंधे को मा तूने याँख दिया निर्धन का मैया तू साथ दिया पाजी ने कई गो दिया ए माई भरे दिया लू भला मन से नाम धुलाई का बस बाते सहारा आखरी वंद में दास के गुरू घर आने के परचे मिली कहना हुआ पिहारी जी स्वरगता काए मा गुरू राम देव गुड के गाए मा सीता राम कध्यान माई चरनों में सीता राम कध्यान मैया चरनों में इनसान नएक कऊ पाई का बस बाते सहारा आ हुआ आ आ आ आ कि अब आपाटा ना आपाटा ना आपाटा ना आपाटा ना देखते हुए अब एक उपलक्ष के गीत हो जाए जोने उपलक्ष में आज एकारीकरम रखा गया बहुभोच के उपलक्ष में जैसा कि हर दूले कास्थान मर्यादा पुर्ष्तम भगवान राम से दिया गया और हर दूलन जनक नंदनी सीते बा तुष समय की है जिस समय चारो भाई मर्यादा पुर्ष्तम भगवान राम लक्षमण भरा सत्रगन जनक पुरुससुराल में गए कि गुरू संग राम जनक पुर्याए अरूप देखि सब ही हरसाए जहाँ वाभूप जनक जीठाने परमहाँ भईया सुने वाले भईया कहना है अंगनवा मे राम मलक्षी मन रामराम रामराम यरमर रामराम अंगनवा मे राम लक्षी मन सक्षिया देखाई आई ना हो सक्षिया देखाई आई जनक्य भावनवा यगनवा मेरा अगनवा मेराम लक्षिमर भरा सत्रुभन चारो भाई दूलहा बने हैं तमाम पासपडोस के माता बहन लोग सबावत हैं दूलहा देखे कितना सुंदर दूलहा आई हैं भगवान राम सहरवा सर पे पाँधे दूलहा गम के गुल महदी गेदा गुलाब गजरवा सहरवा सर पे पाँधे दूलहा गम के गुल महदी गेदा गुलाब गजरवा सहरवा सर पे पाँधे दूलहा बाँधे दूलहा भगवा भगवा बड़ा ही पाँधे प्रसकार सर प्रथम बड़े ही सम्मानित भाई आप बड़े ही समाश्योवी आप हमारे छेतर के सान सम्मान जनता को सम्मान देने वाले जनता के बीच में सम्मान पाने वाले आप संतोस भिया इसी पावन भूमी से घर के ही सदस्य हैं संतोस यादो दो सो एक उर्पया के सम्मान प्राप्धुआ बहुत भिया को नमस्ते पढ़ाम पहुछे, सुभकामना है, सुभासिरबाद है, भगवान घर परिवार खुशियों में, रखें, सब जनता जनारदन का पहलगी पढ़ाम हो चारो भाई, जनकपुर में, महरा जनक घोर परतिग्या कर लिए कहना है, जो धनुस को उठाएगा, उसी के साथ में सीता का बिवा होगा राम लक्षिमर्दूनों भाई, तो पहले नों पहुचे आ रहा है गुरू भी स्वामी तरुभी बगल में बैठे हैं, तमाम राजा महराजा किराज कुमार बढ़ियां बढ़ियां पहिनावा पहिन के, बैठे हैं सब दरबार में नंबर वाई सबावे लगे धनुस उठावे, धनुस ट्रसमस नहीं हो तबा, जनक महराज की चिंता बन गई, आज धर्ती बीरूं से खाली है कोई ऐसा बहादूर नहीं है जो धनुस को उठा ले, लक्ष मड़ इतने में खड़ा होईगे ना महराज, धर्ती ना बीरूं से खाली थी ना है, अटा रहेगी भगवान राम मुस्कुराए लगे कहने थामहे रहता है, कि तुहार काम ना हो लखन गुरू महराज इसारा के है, भगवान राम के के, अब भिलंब के ही कारण स्वामी, मिला है जब सीरी राम चंद्र को भराए गुरू अरका यादेश सुनो तोड़ दिये तब धनुस राम जी जनक के मिटा कलेश सुनो नभुस्य देव सुमन बर्शावई अरसिति ब्रह्माय वहें सुनो लिखिके पाती जनक भेजाओं लिखिके पाती जनक भेजाओं यावाधा कुरी के सुनो लिखिके पाती जनक भेजाओं यावफवा यावाधा कुरी के जनक भेज़ देव सुर्शावी जनक के पाती जनक, WALP-20 अरसिति जनक कपझे पाती जनक भेजеди trace लिख के पाती जनक भेजावाई आवध पूरी के देश सुनो भगवान राम धनुस उठा लिए जनक महराज के चिंता दूर होईगे खमरे बिटिया के योगबर मिल गए वो भी भगवान राम जनक महराज पत्र लिखे दसरत महराज के सीना गदगद होई के जेकर बिटवा का उनो बहादुरी के ने जाए बरात लेकार आए भर सत्रुभन भी आगए चारो भाई दुला बनके बैठे हैं सबेर भाई रादभगीत गउन भोजन प्रसाद भाई शकी सहल रसभगाना बजाना कहीं सबेर बिदाई के टाइम भाई जनक महराज बोल पड़े जनक जनक महराज थड़े हैं लखन इतना पहुचे कहने महराज बहुत लेठ हो तो बहुत कहन भाई या काहें बदे कहन बिदाई करा कहन बहुत हल बड़ा नहां तो हर तीनों भाई बोलता ही नहां तो इनके बड़ी जल्दी लागब कहने जुद्या बड़ी दूर महराज धूप होई जाए बिदाई करा दुलहिन के उचली हम जितना सखी सहेलर रहें खड़ी रातिन से अंड़ाइ बंड मचाये यहां बां है देव जकणके ही जाए नदेव सशुरारी से लचमन कहैं तेरी महरारू की है वियां के इकोनों मजाक भाई बान ही कैई से देवू कहीं खबरदार जाए नदेव सखीया बोल पड़ी कुछ शाजी मजांक हो रही है सशुरा अवधरसिया तो है जाई नदेवाई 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 कहें अवद रसिया तो है जाइन देवे सुनला लखन तूलसी को मलसी आँसू को मारे अवद रसिया तो है जाइन देवे सुनला लखन हमार वहीं सीता एक दम फूल की तरह को मल ना जूक है अतुहार भाईया राम धनुस बांड चलावे वाला बिदाई ना है फूलसी को मलिप सियांस कुमारी अवापत हुआ प्रभू धनुहादारी अरे सीता के अपने ले जाई ना दे भई अवाध रशिया तो है जाई ना दे भई अवाध रशिया तो है जाई ना दे भई लेकि समय का भाव है विदाई है विदाई हो गई राम लक्षमण भरस तुरगन अपनी अपनी दूलहन को लेकर अजुध्या आए भगवार हमकी जैजिकार हो रही है अजुध्या में सीता जी आ गई बात उस समय की है जिस समय जनक नंदी सीते अपने ससुराल में आई मुह दिखाई हो तो बात तमाम माता बहन लोग सबा के मुह दिखाई करत है बड़ी चर्चाबा भगवान राम की जैजेकार हो रही है कहना है माश्टर वह लाइन बाहा बड़ी सुंदर लाइन बाहा है हलो हलो थोड़ा से को उठाओ भी है हलो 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 ठीक बाहा हमरे उस्ताद सुर्गी गुरू जी गया है थदा राम देऊ जी अपने बलं मुआ के चोरी अरे अरे अपने बलं मुआ के चोरी कोरी माँ गोल्डवा कि बलं औलन आउचे गोल्डवा मनवा में सपना सवारी अरे मनवा में सपना सवारी सिया ससुरारी में मनवा में सपना सवारी सिया ससुरारी में हर दूलहन के मन में तमाम सपना होता है बादी जी कि हमारे भाई के रूप में हमें देवर मिलेगा बहन के रूप में हमें नंद मिलेगी मा के रूप में हमें सासूर जी मिलेगी पिता के रूप में हमें सासूर जी मिलेगी तमाम सपना होता है कसरफ़कों से ल्यांके हरसित ही अरवाँ हो लच्मन भरफ़सा तू भन देवरावा मगन देव नभसे निहारी अरे मगन देव नभसे निहारी सिया ससुरारी में मगन देव निहारी सिया ससुरारी आरे में देव निहारी अरे धिया भादू देव निहारी सिया ससुरारी मगन देव, नब सेरी, सिया ससुरारी में एईले हैं, तमाम अजुद्धा के माता वहें, लोग सबसीता जी के मुद दखाई करे जात हैं, जेजे कार हो रही है भगवान राम की, वही नगर के रहे वाले महराज बसिष्ट, जेकर बिटिया के नाम संध्या बाबु जी, संध्या कहे लिगी कि बाबु जी, भगवान राम की धर्म पतनी सीता जी जुद्धा में आई हैं, सब सखी सहिलर माता वहें लोग मुद दखाई करे जात हैं, अरे आप कुछ ऐसा हमे में दीजिए, सीता जी को मुह दिखाई में दे दें, जो सदा उनके सुख दुख में साथ दे, संध्या कहे लिगी, कहा कह लिगी, कहा अरे आनमोल मुदरी तब दे दिया ले ज्यानी, मुदरी पशिष्ट महराज, अपने अंगली से मुदरी निकाल के सीता जी को ठमा दिये कले जाके मुद दे खाई में भेंट कही दा, सीता जी कहके संध्या कहे लिगी, ठीक बाबाबू जी, जाके जनक नंदनी सीता जी के मुद धाई में संध्या हुए मुदरी पहिना दी, मुदरी पहीन सिया मनहार सानी हो तुर दिन में देई साथ प्यारी अरे तुर दिन में देई साथ प्यारी सिया ससुरारी तुर दिन में देई साथ प्यास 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 प्य कि भाभी इतुरे सुख दुख में सदा काम देई है है मुदरी हमार समाल के रखिया सीता जी एकदम मगन हो गई है दूर दिन में देई साथ प्यारी सिया ससुरारी में इलें है धीरे धीरे समय बीता गया आखिरकार 14 वर्स के लिए भगवान राम को बन हुआ राम लक्षमड सीते 14 वर्स के लिए अजुद्या सिबन को निकल पड़े और सागर तड़ पे जाके गंगा तड़ पे पहुँच गए केवट को बुलार है है ऐ केवट भाई तनी के लाइन बदल गी मास्टर इलाहबाद हाए हाए कहाए लियावा के वट नई आवा अरे लियावा के वट नई आवा जाना वही पार हो लियावा के वट नई आवा जाना वहिपार हो लियावा केवट केवट कहे लगा उहाई राम तो है या कहे नहीं उहाई राम है पथरेप गोड़ धाई देहा महरारू होई गे अरे हमार काठे कनाव जोने से चाठ लड़ी का परानी हमार जीया तहां पहुं आपको बैठाए लिए तीनों जने के अगरी नारी होईगे तो कमन साधन सवारी हम चलाओ भगवान राम हैसे लगन कहने उस समय दूसर रही लएके आवा तोहार काठ के नाव काठेन करही नारी ना होई ना होई आखिरकार के ओट काठ के कठोत में भगवान का पाउं धोया चरणा मिर्त पान किया और फिर विश्वास हुआ तीनों प्राड़ी को नौका में बिठा के उस पार किया अरे भायल बन गामन पार सूरी सर के कईले उतराई पास माही प्याथित प्रभु भाई तीनों प्राड़ी के केवट तो पार कर दिया लेकिन जब भगवान राम लक्षिमण सीता जी उस पार हो गए नौका के जब नीचे उतरे तो भगवान सोचत हैं कि हमरे पास से कुछ उतराई नहीं न अजुद्या से तो खालीन चला ही हम देई तका देई सीता समझ गई इसलिए और धांगनी कहा जाता है जो सच्ची नारी है बादू जी सदापत के सुख दुख में काम आती है सीता जी समझ गई है हमारे स्वामी जी संकट में है उहाई सीता जी सीता जी मुदरी उतारी ते ही बार हो लियावा के वटनाई सीता जी मुदरी उतारी ते ही बार है सीता जी कहीं प्रभू यी मुदरी जोन ले ही ही केवट के उतराई में देदा केवट इतने में चरन पे गिर गया कि प्रभू हमके छमा करा हमके उतराई न चाहि sih जैसे हम तीने हुजने के गंगा पार के है वो इसे हमरे जीव आत्मा के आप पार लगा दिया है है हमार उतराई होई भगवान उस मुदरी को अपने अंगुली में पहन लिये और आगे बन की तरफ बढ़ चले आखिरकार सीता का हरण हुआ लंका धिराज महा बली रावण अपना भेश भूसा बदल के आए और सीता को हर के लंका ले गए हनुमान जी पता लगावे बदे दूत बन कर चल पड़े लंका की तरफ अरे अईले हनुमान लेके लंका मुदरी आख वही मुदरी आज किसकी सस्थान पर जा रही है जो संध्या मुह दिखाई में दी है बाभू जी तीहले गीराई हनुमत दीहले गीराई हनुमत सी आके याचेरी आख राम दूत बना ले बजरंगी तेहीं बार हो ली आवा के वटन नहीं हाँ राम दूत बना ले बजरंगी तेहीं बार हो ली आवा के वटन नहीं जाना उस बाबुजी आखिरकार अंत में सीता की खोज हुई पूरी सिंदा लेकर भगवान राम लंका पर चड़ाई किये रामड की सारी से ना मारी गई रामड का संगहार हुआ सीता जिफिर जुद्या में सम्मान के साथ है आई पिहारी गरेश गुरू राम देव ग्यनिया पिहारे गरेश गुरू राम देव ग्यनिया रामलाल चंद्रिका के या मरे निसनिया बड़ा ही पावन आसिरबाद प्राप्त हुआ समाज के सम्मानित आभाद लड़नी चचा बरसाती आदो रघुनात पूर पावन भूमी से एक सो एक रुपया को प्यार भरा सिर बाद चरडों में पढ़ाम पहुंचे बाबूजी के सब भीया लोगन के पहलगी पढ़ाम है बड़ा ही पावन प्रसकार स्रीमान अर्विल देयादो स्री बाला जी रेडिमेड गार्मेंटस एंड फैसन फॉइंट आप लंभुआ सुल्तानपूर बलाक रोड बड़ी ही सम्मानिक दुकान आपकी एक सो एक रुपया के पावन प्रसकार मालिक आपके बिजिनिस में बढ़ हुत्री करें सब्धिया लोगन के नमस्कार पड़ाम हो बलाक रोड लंभुआ सीताराम सीताराम भारत कभी कईले पूपार होली आवा के वट नई आवा बड़ा ही पावन प्रसकार हमारे छेत्र के गवरो परम सम्मानिता आप बड़े भहिया स्री हिर्दे राम डाक्टर शाहिब आप इस समय बड़ी खुशी की बात है ग्राम सभा के मालिक ग्राम प्रधान भी है बहुत बहुत भहिया को बढ़ाई हिर्दे से पहुचे बहुत बहुत खुशी है आपके पावन करकमलों से आशिरबाद प्यार दुलार 251 रुपया के भहिया के चरड़ों में पड़ाम बापुरी पार्टी की तरब से नमन बंदन है आशिरबाद को प्रतिक्छा है जाना वहिपार हो लिए आवा के वत नहीं आवा नमो नमो बिन्देश्वट नमो नमो जेगालाइ आरे भात्तो जनों के कार्य ही तुमा करती काविलम करती कहां में लंब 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 हे सार दे मरी मैया आरे भाव सागर से पार करो मान पुरुकड से की नईया आरे देखें बाबू हमारे देश की परंपरा है कोई भी कारिकरम शुरू करने से पहले मसीन उसी सही करा लेना चाहिए अब इन तो और मसीन सही ना भाई लियो हमार तो सही माश्टर वाला गड़बा था कोई भी कारिकरम शुरू करने से पहले लोग अपने इश्ट देवी देवता को मना लिया करते हैं जैसा की बताया जाता है बल को चाहने वाले भाई पीर बजरंग बली की पूजा अराधना बंदना करते हैं धन को चाहने वाले भाई मा लक्ष्मी की पूजा अराधना बंदना करते हैं हमान गाय कलाकार मंचा सीन मा सुर्षदी का अराधना बंदना करीला बाभू जी अब कुल हम भी बताई तो ही बताई दारूपिय लेकर पूजा करेला भीया जे ना जानत होई आज से जान लए कि दारूपिय वाला लोग चिखना का पूजा करेला इनके सूत्र के अनुशार आज इस मंज के माध्यम से हमरा के सब कर जरूरत बाँ उपस्तिस सज्जनो आज कितने खूशी की बात है इस महाफिल में हमें आप लोगों का दर्शन करने का मौका मिला कोई भी कलाकार लेडी सोया जेंस कलाकार अच्छा गाता नहीं है वो तो हम लोगों बजा बजा खे गवा देते हैं तो है लोग का करे बैठल हुआ है यह लोग पैसा देवे खादिन बैठल है पैसा बटूर है लोग खाली कलाकार अच्छा गाता नहीं है आप लोग अच्छा गवाते हैं कोई कलाकार इस्टार नहीं होता है इस्टार तो आप लोग है कलाकार अच्छा गाता नहीं है आप लोग अच्छा गवाते हैं इसलिए मैं आप लोगों की चरड की दासी हूँ आप लोग अपने चरड की दासी समझकर बाभू जी जरूर आसर बात देंगे हम गाई का उजाला यादो आजमगर के धर्ती से चलकी याल बनी ए महान धर्ती पे आप सब भाईन का धर्शन पा करके हम पुरी पार्टी से धन्नों गई लिए वह बगल वाला लोग नराज हो गया लोग का तुरकिया वो रहना देतर नहां का अरे भाई अपना है पार्टी खाली कहा थो हमसे या बगल वाली पार्टी से कौनों भी गलती हो जाई आप लोग इनके कहला पर जे नहीं है भाईया आप लोग च्छमा करने का कश्ट करेंगे क्योंकि बताया जाता है जादा चलने वाले ठक जाते है अच्छा तह यहां जादा के बोलत बाद तो आना लग अंदूजे ने सुरू खेले हुआ अब भीया आम कुछ जादा बोल अबना तो बैठा उन लोग के गावेदा अरे पागल हमरे काले का मतलब ही भाई अब लोगन कि हम वहां लेके चलत बनी वाह जहां मसील में गड़बणी भाई लियो हम लोग वहां चलते हैं जो दुनिया की मालकिन है जिने जगत जननी के नाम से जाना जाता है तो चलिए एक ही साथ में हम लोग चलते हैं चलिए वाली चलत ब्या जये जया चल चलिए। हो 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 क्या बाथ है यो बादचे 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 आल माईचल बना पनिया इगीत के हमान के आजा दादा अपने जमाने में गावत्रलन इगीत कभी ना पुरान भाईल ना पुरान होई जब गवाई तभी नहीं रही अहम चाहत बिबानी इंद्राज भाई माफिल में जेतना बुढ़ हूँ दादा लोग बैठलों सबसे पहले ए लोगन के खुश कद लिए बुढ़ों लोग खुश कहले कवनों फादा ना है का है बुढ़ों लोग फेल चलो तुम्हें है दादाल हो मतलब पैसा इसा ना ही दिया है जानत वनी एगीत के हम बताई ला चाहा घर हो परिवार हो कवनों भी समाज हो जहां कालिका भी आप भुड़ पुरनिया का कदर नाबा वहां समझ लई कि देवी देवता का बास नाबा जोने दर्वाजा पर अगर आप चल गई ला बोड़ बोड़ दादा अगर मुस्कराई के मिल गई ले हां समझ ला वहां खतरा जरूर हो कौन खतरा हो बुड़ों रद हुई है अरे पागल जोना दर्वाजा प पर प्रनिया मुस्कराई के मिल गई सम्झ है कूछ सबसे अमीर परिवारबा ठाटक पाइसा से नहीं दिल कर अमीर बेटा बा जोन अपने बाप सुखेर खले पुरनिया बाभू बिल्खाई के मिल जाए तो समझ जा कि समाज का सबसे दरीद्र परिवार वही होता है जैसे तोहार परिवार हो हमार परिवार का है अरे पागर हमार पापा साथ है लोग हमेंसा उमस्करात रहा है तो देखी एगीत के हमें जमाना में दादा लोग बड़ा लहाई के गवत्र लग कैसे गवा माली आरा सुने कैला बाला मूँ आरा सुने कैला बाला मूँ सुन कैला बाला वो का चवडी गाली सुन कैला बाला मूँ निर्जा पुर्क कैला गोला जार हो का चवडी गाली सुन कैला सुन कैला बाला मूँ कचवडी गली सून कईला वही मिरजापुर के कईला गुल जार हो कचवडी गली सून कईला बलमू आज का मॉडल जमाना बा नैका गवईया नैका शुनवईया आज का गई है पता बा जातारा परदेश बलमूआ घर में हमके छोड़ के अतनी जाये से पहिले खाला मुर्गा से रोटी बोरि के अरे मुर्गा से न यह कका तब कि थुआ से वो ठलाली से रोटी बोरि के वामन बोरल नहीं जला तब कर जला कोके चाटल जला सचाईबा यहे तो गाना निकल गळ लेकिन हम बताई ला पुरणिया लोग गाउय बड़ा सिख्षा प्रती बात मिले का को है माइटर साब जावन माजा जावन माजा आम की जटनिया तवन सोव धनिया मिला जावन माजा जटनिया तवन सोव धनिया आदनिया मेलाई धनिया मिलाई कहा ए बच्ची जवन मजा उ मजा कहा मिली आसा राम के मठ में मिली यह मठा धी सुगा कहुआ इनने ही के बढ़िया जनकारी हो उ कोणो मंदी कोणो गुर्द्वारा में नहीं मिली मजा कहा मिली इक गीत अस्पस्ट बतावत बाद कहा मिली माइटर जावन मजा जावन मजा अपने दो लगी निया तावन ही रोई निया मेला जावन मजा अपने दो लगी निया में तावन मजा अपने दो लगी निया में तावन माई बीड़ा वाली से फरियात के लिए बाद ए मा आपकी महिमा या परंपार है नया में धार वे मान माई खे के किनार लगाई कहला अज कैसे हो आज मरी मैया बजेला का रताल दे विम मैया तो हरे भरो से फूना साल हो बजेला का रताल दे विम मैया कहले बारो से फूना साल हो बजेला का रताल दे विम मैया तो हरे बजेला का रता दे विम मैया हमारा क्यराक ले बोया बना करीब हो DAY भाईली निहाल बेसी है माः भेसा झिला बेमिसाल हो, भेसे नकारा ना, sculpt कलेखे लाइ मातारानी के बंदना पर खोशो करके हमारे बड़े भीया हमारे धरम के भीया है आप कालिका प्रशाद यादव प्रदबंधक महोदे गरिमा शिक्षड संस्थान मोतिगर स्ल्तान पूर से जामान के कारिकरम भीया इस्कूल पर करू ले रहलरन अब बड़ा बढ़िया कारिकरम भाएल रहल आम्रे कालिका भीया के साथ में कुल्दी, प्रियादव, रमेश भीया, राकेश भीया बड़ा कंपटिशन वहां लेकि परदे का बाद परदे वे रखा है यह अपने गाउं को प्रधान हो गलों अकालिका भी आप देखी और रमेश रमेश यादयो कानपुर वाले भी आपके तरफ से दो सुरुपए का प्रश्कार बहुत बहुत प्राम आशिरबाद कचा रही अम समझद बनी 20-25 किलोमेटर होई यहां से कलिका भी आगर बहुत बहुत भीया के प्राम आशिरबाद कचा रही शब भाईन के नमस्ते प्राम लेकिन गीत के आखिरी लाइन मा भात्त माई से अपन परिचे देत बा कि हम को ने डाली का फुल बानी माश्टर साथ गुरुव बिहारी गुरुबाड़े से गोडड़ा वाला गुरुव बिहारी गुरुपाड़े से गोड़ावाला तोहरा कि नामले के हाथे में उटावा लाईका लामा प्यारे लाल देविन्दिया पावली उचाला सूरत आलो बजेला करता आल देविन्दिया लोर लोगवार लाट लो व भी किया जारडा लो झाटए्टने लोगवादी प्रॉट हाव मेड़ादादा उन्हामे पंगारे प्रॉट जारा में आसका तर्थिछ प्रॉटने जार प्रॉटने हुगा अटर लोगवारा अप्न। कॉनों मेहरारू वा का करते हाल बना चला करहल कुछ कईलस नहीं कभी कभी कहल यला ये बाबू मेहरारू बड़ा बढ़ियां काम कर देले मेहरारू अगर बंद हो गया तो समझा वही दिन कभी रहा हमार तमकाली मास्टर साहब एक्ठे चारजर उनके घर मां देखे ओल करा जो इन चारज कई दे मुबाई कवोगर मेहरारू बढ़ीयां कामका देली कोनों महरारूं माझाडिगम़ों उस जुodaवाइस जो वू ठेक्टर वाले से टेक्टर वाला खेत जोती दालेबा लेकिन पईसा नादेवल चाहता है बहकावब आज बहने आज बहने वो ड्राइबर के भाईया सीटी ने भीया अब जब भीज आए तो पहले में चारा हाथ जोर के पड़ा मैं करें भाई जी पाल लगी हाँ खुश रहा बाबू अच्छा तहीं ठत करें है कोलिया निकल या अब जब चार-चार दिन बीतल तम जाई कोई दुआरे बई ठीकल कला भाई जी आज जबले हमके आज देबुन तब ले जाई बना ही तो से क्यों पूछा था कि हमसे तो गुस्ताम बोलत रहा कलास भाई जी आप जब ले तु हमार पैसा देबुना तब ले तोरे घर से जाई बना ही था मेहरर हुआ दोसी बना दला ड्राइबर रही के तनी देखाओ कर चला की कैसे मिठा मिठा बोलके तु मुझे को फसाया मिठा मिठा बोलके तु मुझे को फसाया फार नही अंदर ले तनी को धसाया फार नही अंदर ले तनी को धसाया फार नही अंदर ले तनी को धसाया मिठा मिठा बोलके तु मुझे को फसाया फार नही अंदर ले तनी को धसाया खेत मेरा जोसा है कैसा खेत मेरा जोता है कैसा जोता ही नहीं दूने अपको पैसा माइचर गीत बदल हलन कोनो भौजाई बा अपने देवर से सहारा मंगले बा देखा ये इसन परिवार होखे के चाहिए बाभू परिवार का मजबूरी अगर परिवार समझ ले तो उस सब से बढ़िया परिवार बासा माज कर भौजाई या कहले विया का तूटाता देहिया दूखाता कलाई तूटाता देहिया दूखाता कलाई नेहिया वाते वरूता रद के दबाई सूत गयली सया से रत यहांची फाके का करीब हो यिल बार का मिल्या लपर यिल बार का मिल्या लपर देखी बहुत बढ़ी आप लोन के बात सुने के मिल्या लपर इवा नेता सरदिया दो जैपर के धरती से एक आउर्पे का प्रशकार बहुत बहुत प्राम आश्रबात के चारी देखी बड़ा बड़ी आप लोन के बात सुने के मिल्या शिता जी के बारे में वा शिता जी दुलहिन बनके आई गे लिन वा कहानी के भरपूर आप लोग अनंद उठावल गल लेकिन हम बतावल चात बनी है बाभू पहिले के बिया हमें आज के बिया हमें बड़ा अंतर हो गई आज कब्या बहुत आसान हो गल आज का साधी बहुत आसान हो गल जब सेंग मोबाईल चल गई लो कोजेख ना बस नंबर लगा दा एक नंबर रांग नंबर लग गया मामिला सेठोगल दोसो दिन ना भी तल तबले भी आफिट साल भर ना भी तल तबले हुए गोलाइका को बापो बन जा थुआ देखा ईब या लेकिन पहिले का भी आ चेकरे तेगा तलबार में धम रहे चेकरे पाजू में धम रहे वही का भी आ हो सार्त रखाजा अब हो ही देखा भी आ कैसे होता माश्टर साब देखी एक क्यां रुपे का प्रश्कार हमारे बड़े भीया संदीप याद कुल्दीप भीया के आप भाई हैं भाई हैं समाजवादी पार्टी के आप सच्चे सिपाही हैं बहुत बहुत भीया के पड़ाम बरुवर दक्षडी के धर्ती से सब भाई हैं के नमस्ते प्राम आई माश्टर साहब आग के आग थे नाग के नाग थे पीर लोरी कश दुनिया दहलती रहें जिश के तेगा पे दुर का कया संचमा जंग मे वह जवानी मचलती रहें जिश दरप से निकलते थे लोरी कश जवान काप जाती थी धरती हिले आसमा जिश के छाती में दमयाग को रोकले पाउत को मात देता रहाता रहा देखिये बाबू इधरती बीरन से खाली नहीं खे जय आज का जमाना हो जय पहले का जमाना रहल हो अपने यादो बंस के हंस कहे जाने वाले बीर लोरी जिकरे भाई का नाम शमरू बतावल गेल बाब का नाम बुड़कुबे मतारी का नाम खोईलनबा अपने यूपी जिला बलिया गढ़गूरा गाउं का एक बार का बात भा यही बनारस के धरती परेगो इनाम रखल गल आई नाम कैसा रखल भा माइटर साप गीत लगल भा उए गीत के लाइन भा जवना गीत के हमरे माता बहिन लोग बला लहाई के गावेलिन कैसे गावेली मोरे पीछुवार वास नार कैदू का जोला ने गरेला तीन पातियान के पाणड ने का लाग गीत है इंतर लेकिन पियहाँ पर आप लोग ध्यांदिय है। पनारस के धर्ती पर होत कबा माश्टर शाहब पना सारा नाथ मैं कुदा न कहने सहनिया कब न डराई लहू समारिया से चिरलाइ पास आरे कछाती कहला वारिया कब न डराई लहू समारिया से जब हो लीके तेवा हार हो सथियान के सांग कारे रंगे बाव छार हो जब हो लीके बाव छार हो अमर्पाल यादो जी इस परिवार के इस घर के मालिक महोदे पुरनपुर के धरती से एक से गुर्पए का परशकार बहुत बहुत प्राम आसरबाद कचा रही सब्भाईन के नमस्ते प्रामबा लेकिन बाबू भी रहाँ पर ध्यान दी है यही बनारस सारनात में एक बहुत बड़ा अखाढा है ओई अखाढवा के बगलिया में एक बहुत बड़ी लंबी चोड़ी कुदान बाई एक इनाम रखल रहल यही अखाडा पे लड़े के बाँ अजे अखाडा कब बिजेता होई ओके फिर एक कुदान के कुदे के रही यह दूनों कब बिजेता होई ओके मुह मांगल इनाम दिहल जाई बड़े बड़े बीर अईला ये बाभू अखाड़ावा लड़ा तो आसान रहे लेकिन जब कुदय का नंबर आवे तो अच्छे अच्छे बीरें का ठंगरी खापे लगल अगर नंबर लोरीक अखाड़ा का बिजेता लोरीक अईला कुदनिया के ऐसे ही देखला है माला यही कुदय के रहे अब हमेरे पार्टी में के हो को हिम्मत ना पड़ी लेकिन हम कुदया देखी सच्छाईबा अब लोरीक कुदनिया के देखला है अद देखते हो को लंबाई चोड़ाई गहराई जान गई लेकिना ताकत लगा हो लेक डांग जाई आईशही लोरीक हतवाई से उपर कहिलन आद सकती दुरुगा मतारीक पुजारी लोरी आईशही चुटकिया दुईबेर बजवलन अचुटकिया बजाई के लोरी अफोल पोजीसन में भाईलन अमाई दुरुगा के मनाई के कलाई निशवा मत जाया का है नहीं तो मुहां तूड़ जाई तो अरे मतिन हम पागल ही ला अरे पुरी खंदान पागल तो हरें का रखल देखी अब लोरी जैसा ही कुटके पार कहिलन लगल सभा में ताली अरे जियो यहिरे का बेटावा कमाल कधलस लोरी खोई गई लें बीजे ता अजब लोरी बीजेता भाईलन तो समनवा होली का तिवहार रहल लोरी कला हर साल को होली तो अपने गाउं में खिल ली अएदा पारी को होली चलब बगल के गाउं में खिलब बगल के गाउं कौन बा कुस्मापूर कुस्मापूर जिकरे जहां का राजा सहदेव जिकरे बिटिया का नाम रहल चनवा चनवा वोई छट में चड़ल भाए बाबू यह हर से लोरी चलत कैसे हूँ माइटर एगीत के स्वरगी राम दे गुरू अपने जमाना में बड़ा लहाई के गावत रलन गुरू जी का अंदाज अलग बा लेकिनी हमार अंदाज बा कैसे माइटर कि कोरी कहतरी असा सुदाही आज्जा मावली कि कोरी कहतरी असा सुदाही आज्जा मावली आमरीत डालाईली जो रानाम रादा हो कादा महानम हो केर पाघनी यला महार छारा हार भाडा हार पादानिया आई शेगरा जले के पीचे करिया लोरी खो जैसे गरा जाई कौनो से अखेला ते खेला ते बगरा गऊँआ में याईलाएं अरागा डाला चनमा अरागा आई में भीगी गाईलाएं अरधाईला दवरा के अरधाईला दवरा के ते घरी या लोरी खो देखी विराहा के भाव पर सम्मान के हमारे धरम के भीगा कालिका प्रशाद यादो प्रबंधक महुदे गरिमा शिख्षर संस्थान मोतिगर पूर सुल्तान पूर सात में हमारे भीगी आई दो सुरुपे का प्रश्कार इप्रश्कार ना बलकी हमरा बदे अश्रबादबा बहुत बहुत प्राम सब्भाईन के प्राम बले की कहना बा बिरहा पर ध्यान दिये अब लोरी अखारा कब बिजेता बड़ा उमंग में जोस में हुए तो हो लिया खेले चललन तो अकेले ना चार पांस गोल लड़िकन के और लहलन अजब गयल होए कुश्मापुर में तो राजा सहदेव का बिटिया चनवा वही छतवा पे खड़ी रह ले आईसे ही आपन बाल आईसे कंगी करत ही जब जनकारी ना रहे ले तो बीच में टीपीर टीपीर बोलल मत के लिए पागल कहीं कर आप लोग समझे तो कंगी का मतलब ना आईसे ही बरवा के जाड़त रहल मला आपस सिंगार करेक तैयारी करत रहल तैसे सफार है आया हर से लोरिक चला था हुआ आईसे लोरिक चला ला चानवा देखले च्छतवा पर से कहलस कहोई पांच च्छगो मरद हुआ यह मा से यह गोई मरद बाद करनोड हो एए नगो मार नहीं तो नहीं महरा रहत प्यार करें नहीं को म्हरारा को मैंने करें पता आए हमार गुलाभ जामूं नाए घयल हुआ अगल हुआ हर्मूनीया बजाव एब अच्छा आई का कहला पता है आए गेल हमरे मिर्ती का फोन हाँ अब दोनों जनेरस चुवावन सच्छाई है देखा प्यार से नाम रखाई के चाहिए हमरे हिंदुस्तान का बहुत बढ़िया परंपरा है महरारू अपने मर्दन का नाम ना लेली हमकाली अपने अम्मी से दिन पुछली अच्छा अम्मी बतावा अगर इनकर मन कहीं का वो खाजा खाये के ति बजारे से का कहीं का बंगई है कहीं है लाम काली अजन भीचे वाम फाट अला हाला है अब बताव उनकर नमवा किये जानी दूकंदार कहन जानी लेकिन अच्छा ही है बा कि हमरे हिंदुस्तान का परंपरा बढ़ा बढ़ियां बा जोन अपने पती का नाम गुलाब जामून तक खाजे तक लोग रखते थ लेकिन भी रहां पर ध्यान रहे है अब लोरिक चला थो है चनवा वही छट पर से लखत बा पांच च्छे गो मरद हुए लेकिन एक गोयमा से ही मरद ना बा अब अब जानवर लगा थो यह जरूर दे उता बा अत्तावल लोरी अईसे करिबा गई लन अच्छानवा करनी ग लोरी खाँए हो आँ इनके कलरवा समान पहचान जाते हैं जैसे ही लोरी कवर करिबाई लेना बस चनवा तुरंत घर में भागल अजाई के बल्टी कर रंग लियाए के एक दम इसे ही लेकिर रंगमा खड़ी बा लोरी जैसे ही इसे गुजरो थो अ तबले चनवा पुरे ब लोरी कर रंग लेके कलसे लोरी कला तीन चार कदम पीछे लोरी चले लेकिले कले यह साला ए ए रंग कहां से आ गया वह भी लालका रंग है तु देखा तर लागा काई साला रंग कि धरर से आ गया थे लोरी कनी गहिया काम कदह लस आई तो पराद देख लें लोरी कला बा प्रे बप्पा ऐ धखाली में कसी पहिले हरे मर्दे गह लदा देखे का लोरी कले बाप रे बपा हाई बड़ी भूहर है भाई आई तो यह चातवा पे अच्छा तो लोरी के मने मन लगा लावा फूटा यह भाईया यहार चानवा तकतीबा अच्छा ता भाईया हो चानवा कौम सुघर ना रहे अरे लगाई की मालिक चानवा के नए भूरुसत के टाइम में गढ़ी-गढ़ी के बन उले हो तो हो समन्नो महिना पूरा लागडाउन रहा इनकर सहयोगर हल लगाई की चानवा के गढ़ी के यतन सुन्दर बने उले रहलन यतना सुन्दर लोरिक से एकाक इंच छोट चनवा अरे वू पातर चारहर लंबी बदन रहा भाईया हां मालूम दे सफेदा का बोटा हो हां हो अले चलका एक दम की अरे ज़िदे खाना पतिल की कमर लाले लाले वोट काली काली आख लंबा लंबा बाल बड़ा दांत रहा ले इतनारी को सोभव है खाई लंबाई किसाब से दांत होला कितना बड़ा हाथ इनके देख ला है अतना बड़ा बड़ा अब आप लोग समझ जाके इनके कितना दिमाख हो आरे उत मोती के जैसन चमकत दांत रहल अच्छा नवा ठानी रंक साड़ पहिंले रहल ओई सड़िया मसे बदनिया ऐसा ही जलका है अरे जे देखा न बाबू उन देखते रहे जाए लोरी कला सुना सुना आज तु रंगमा फ्यकलू हना तु बचबू ना के ना बची वह चानमा कहना या तु बचबू ना अच्छा तम महरारू को जा चनमा लगा इस अज़िया उठाई के लगल चनहराय कले अब नोरीक समझे गई लगा किये करमन हो का हो वह होली खेले के तब फरियाई के बोला नहीं तो होई लोग बैठा लाई कियां गलत बोलत हुए तो फरियाई लोरीक समझे गई लगा यहू का मनवा बाब यह लिया खेली तब तो फायदा उठाला ले हुई है ये मुर्खराम जब उच्छत में तब आत दो रही है कहां लोरिक दो राय को इच्छतवा पे तीन चार फेरा कैलन महरारू को जाच चनवा लगल हाप है तीन चार फेरा के बाद वही कोनवा में जाई के चनवा चूप मार के बैठी गई अत्तवन लोरिक पिछमा सजाई के इस ही पकड़ना है पकड़ के रगड़ सुरुखा दो हने का रगड़ना अरे रंगमा रगड़ है यह उर का रगड़ है सही बात बाद जैसे देवर भौजाई का होली होला ननद भौजाई का होली होला ओईसे लोरिक चनवा की या कवर दोनों जने करने लड़ी गया मतलब दूना हुनके आख फूट गई आख लड़ले से फूटे ले अरे मुंगरा बास्थापुर में देख लो दूठ टरक फाट गया हुआ लड़ले से आख लड़ले का मतलब चनवा लोरिक में प्यार हो गया अजय प्यार भएने बाबू तो कहल जला कि प्यार को नो बुरा चीज नहीं खेवा प्यार होना चाहिए लेकिन ओकर बढ़ियां अस्थान हो खेके चाहिए बाप बेटी का प्यार माई बिटिया का प्यार बाप बिट लोरिक चनवा में जब प्यार भयल तो मिलन बड़ा मुश्किल हो गल लोरिक एगो उपाएं धुडलन यहार चनवा का गाओं यहार लोरीक का गाओं ओई बिचवा में अगर नदी बहेले बाप ओई नदिया पेगो पिपरे का पेड़ बाजवन आज भी उपस्तित बाप ओई पिपरे के पेड़े तरे लोरिक और चनवा का मुलाकात हो जा दिल का बात हो यह बाबू लेकिन एक दिन की बात है बिरहा के सुनने वाले भी या बाबू गाओर करेंगे बिरहा में बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन बाद लोरिक चनवा से तो प्यार बाद आई यही में लोरिक कसादी हो गई कैसे असदिया भरिल कैसे सोन भद्र अगोरी करेंगे वाला एक राजा जिसका नाम बताया गया राजा मुलागीत इतना बड़ा ओ आयासी राजा था राम रहिम का भाई रहाल का सर्वा बहुत बड़ा आयासी राजा था किस तरह से हमारी घर के ब बहन बेटी रहा करती थी सोचने पर आग से आसू चलाता है और राजा मुलागीत का सिर्फ एक ही काम था चायो किसी कास्ट की बहन बेटी नहों बस एक धागा उस बच्ची के कलाई में बधवा देता था अब किस दिन जब बच्ची पैदा हुई बस राजा मुलागीत को पता चला कि फलाने के घ़रे आज बिटिया पैदा भेंवाई दे भाभू ये घो धागा वही कलाईआ में बधवाई दे तरि ये लिये वे उकलाई में धागा बधवा वहाई पपीवाई कि जो उने दिने भी बिटिया सेयान हो जाई एकर भिया हो जाई शुहाग वाली रात हमारे साथ हमारे बंगले पर मनाएगी उसके बाद ससुराल जाएगी अगोरी के रहे वाला माहर यादो जी जेकरे बिटिया का नाम बताओ अलगल भीया मंजरी मंजरी आति सुन्दर मंजरी के भी कलाई में उपपिवा धागा बधूले भा, आए इंतियार करत भा मंजरी सयान हो गईल भा, एकर बिया होई सुहाग राथ हम मनाई देखाए बाबु कवन बाप परदास करी हो चहाए गरीब का बेटी हो चहाए अमीर का बेटी हो सब कर इज़त एक समान होला हमरे गाउं का पुरनिया दादा चाचा लो कोहल कि जे करे घरवा में बिटिया सयान होई है वो करे घरवा का निदिया हराम हुई है राजा मुलागित का निगाह लगल बा अम बाहर के टेंसन के माले बाबु हो खाना पानी तक छूटे लगल लेकि रिष्टा यहर वहर घूमत हों कौनो अहिर तैयार न भीलन का है एक गों बाहर का सर्त रहे के हमरे बिटिया से बियाह उहे करी जे राजा मुलागित से लडाई कई के हमरे बिटिया का डोला सुरक्षित लेके जाई कौनो अहिर तैयार न भीलन कोई बता दलस की एक गोई अहिर बा जोन बलिया गढगवरा गाउं का बाज़ोने का नाम लोरिक बा बने बने बीरन का छक्का छुडाय दिला ए बाबु माहर रिस्ता लेके पहुच ले कहां बलिया गढगवरा गाउं में लोरिक के घरे बुड़कुब्बे जी सदिया सुविकार कललन यहीं लोरी का पिता जी लेकि लोरी को सदिया के सुविकार न करे का है चनवा से प्यार बा चनवा के धोखा नहीं दे तब ले बुड़कुब्बे जी डाट के आवादल कले कारे बेटा करे जवानी कोने काम के रे कवान उसार राजा बजोन बिटिया का इज़त लुट लई कर ले सुविकार सादी ए बाबु ताव में लोरीक सदिया सुविकार कलला है बरात लेके गईलन अगोरी खास में अजर अगोर करेंगे अज़ जब सादी हो गई सुवहिया का डोला उठके चले लगल अथ तब ले राजा मुलागित को खबर हुआ की मंजरी का डोला उठके जातवा ललकार दिया राजा करश करे कोने यहीरे कमाई दूध पिया वले बारे गाउ के अचब लेके भागा या तरे इस शुरक्षि डोला लेके चले लेई देखे मेरे बाबु दोनों तरफ से युद धोके लगल यहर्ष राजा मुलागित कसेना यहर्ष लोरीक लगल खच-खच-खच-खच गरदन कटे लोरीक लड़या के जीत गई लन दोलवा लेके यही ले यही मारकुंडी पहाडी पर जे हमरे भाईया लोग गल होई हैं तो जानत होई हैं बनारस से भाई जाई जरी वही घुगुटवे मसे डॉलवे मसे कली स्वामी जी हाँ अबा तो यह तेर लगा दि थक गल होबा हमरे नई हरे काई पहिला डोला बा जोवन सुरक्षित जात बा कौनों निसानी हमरे नई हरे में दे देई जो उने से अवे वाला दिन में तो के लोग याद करी बारे लोरीक निकाल लिया तरवार एक बहुत बिसाल पत्थर है लोरीक उसी पत्थर पर चला देते हैं ओ पत्थर दो टुकडे में हो गया देखिए अपने यादो बंस का इतिहास है लोग आज इतिहास को भूल जा रहे है पाँच चगा शेंदूर से मंजरी टीक दहली अजब मंजरी टीक दहली है बाबू अजब दोलवा लई के लोरीक आई गई ले घरे अजब लोरीक घरे आईलन तो यहार से चनवा के रहना जातबा संदेशा देई के लोरीक कोई पिपरे के पेडे तर बलो लस कहा लसका मैश्टर देखी एबिरहा के भापर सम्मान किया हमारे बड़े भिया राम अभिला किया दो ग्राम संकर पुर के धरती से एक सेग उर्पय का परशकार और जगर जगर्णाथ अच्छा आप शुबिदार यादो रगुनाधपुर के धरती से दो सुरुपय का परशकार बहुत बहुत प्राम अश्रिबात कचा रही आप जगर्नाथ यादो गराम बंजरिया संकरपुर सपा बिधान सबा अध्यक्ष लंभुआ सुल्तानपुर से समाजबादी गीत अच्छा समाजबादी गीत हो जाई लेकिन एकरे बाद एक से गुर्पे का प्रश्कार बहुत बहुत प्राम चनवा कोहलस का माइटर साहा लाही के ओमारे के खियाल हो बुढ़ाईया में माल खोजे बुढ़ावा लाही के ओमारे के खियाल हो बुढ़ाईया में माल खोजे बुढ़ावा लाही के ओमारे के खियाल हो बुढ़ाईया में माल खोजे बुढ़ावा प्यार नहीं हो लखे लवार यार बतलाई बतो हके मन्यारी मिलल मतो हके दिहल इने सांचे मन्यारी मिलल मतों के दिहल इने सांचे अमारा क्या प्यार मिलल इने सांचे चीत होई होई क्या कहार यार बतलाई बतो हके कर दो कर दो कि दो कि अभू चानवान योरी चेकल सका हो भुला गईला साथ जनम का प्यार इकोनों कागज को टुकलाना की फार के डेश्टे बिन में फेक दई हमारे तोहरे प्यार का परिख्षा होई अगर भोरे में आजाई या हम से पहिले तो यही पीपरे के पेड़े में पांच जगां अपने तलवार से निसान का दिया जीत जाई आबाजी जवन कहबा मान जाई बे अगर हम यह आजाई तो पांच जगां से को हब्तों के माने के पड़ी शुहाग वाली रात मेरे बाभू होता है क्या गीत लगलबा तेरी क्या एकूप आज़ा जाग वाली रात है लोरीक सुतल ये बाभू जाई के घरवा अब भूर हरिया होई गई अज़े भोर में लोरी कण्णी टुटलबा तो देखले मंजरी सूतलबा हाथ में लहले तलबार और सीड़ी लगवले अंगना पे धीरे बोहरे उतरी गई लन पहुचले कहाँ ओही पीपरे के पेड़े तरे अज़े पीपरे के पेड़े तरे पहुचे थोए तब भयल का माईटर साब चंकै लोरी का नाव जावान चनमा भारा मुसकान चंकै लोरी का नाव जावान चनमा भारा मुसकान मार बतिया का पान यख्या मार के हस लोरी गईलन आथवा में तलवार लहले हुआ ये बाबू अशोचले की पीपरा के पेड़े में निसान को देई अईशा ही मारल जालन तब ले उजवन पीपरा का मुटका पेड़बा ओही जगा छूप के चनमा चूप चाप खड़ी रहल पीछमा सजाई के लोरी का कलया पकल हलस कला से सुना आयल हुआ पीपरे में निसान करे पहले हमार बाद सुना पड़ी उची बाद चनमा कहले बाका अरत दुलाहीन के संग राला सोचल ये राजा तो हार निधिया नहीं डूटला को राजा अरत दुलाहीन के संग मया लूटला तु भारे अरतिया बीतला मोरपी बारवाई के त्रारे अरत दुलाहीन के संग राला सो हार निधिया दूटलाको राजा निधिया G छनवां कल से अईला है पिपरे में निसान करे तोहसे पहले आईली पांच जगा पिपरे के टीक धहली पाजे जीत के लबानी तोड़ा से पहले लोग बतावए कि घोडन के पंख लगल रहे अब वह पंखवा निकार खेली काप्टर में लग गया लोग वही कई इंजिनियर हो आप उड़े वाला घोड़ा से लोरी चलन पूरे गाउं को समाचार ले लहलन अजब अपने अंगना के बीचों बीचे इलन लोरी कोई मेरा रात हुआं अंगनावा में देखला चनावा सूत अस्वारी मन्जरी सूतलबा लेकिन अब लेखिल लग गया मन्जरी के बगलिया में कौनों मरद सूतल रहल अब हुँ पढ़िया पहलवान तागरी सरीर देखले लोरी के तो खोपड़े उड़ी गया कला रे साला हम मन्जरी से कही के गई ली कि मान मर्यादा के बचेई हाँ हमरे जियता ही दुसरे मरदे के साथ सूतलबा अरे बरदास कैसे होई ना रही बास ना बाजी बासुरी लोरी क तलबार निकाल ले बाबू कहने दुलहुन का गरदनिया काटब अब तक आदिस्तकी तुरगा मतारी प्रकट भैली लोरी के खीज के एक तमाचा मर ली काली करे लोरी काली करे लोरी काली करे लोरी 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 क तब आदि सकती दुरुगा मतारी के दिमाग काम कही लेज़ा है काली ओ हो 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 मंजरी हाँ बहुत बड़ी गलती कही ले हो कौन गलती रहा है ओके लुगगा वाली मच्छर दानी लगा लेग शाहत रहा है चारगो सी आई के देदाले होता लोरी कला सुन बेटा इहे जानल चाहा थे न कि मंजरी के बगल में कोन सूतल बा आओ सुन चलावाज़ चलावाज़ अरज्य के मारे कातिर बनाला बा फ्यतावा सुतल मंजरी के गोदिहान तोर इतावा तोर बीना मंजरी के तना सहला ठका रावा लेकिन का लंग रहल सका रावा अरे पुढ़ावती में देई पाने भारे क्या लटावा सुतल मंजरी के गोदिहान तोर देखी लगातार पुरश्कार हमारे बड़े भिया काली का प्रशाद यादो प्रबंधक महोदे गरिमा सिच्छ और संस्थान मंजरी के गोदिहान तोर इतावा मोतिगर्पूर सुल्तान पूर साथ में हमारे बड़े भिया कुल दीप यादो रमेश यादो राकेश यादो भिडीशी रमेश यादो कानपूर वले भिया भी हैं साथ में ये दो सुरुपे का प्रशकार भिया के बहुत बहुत प्राम आसर बात कचा रही लेकिन कालिका भीया इंदरपाल भीया नाई एले नहीं अच्छा नहीं खिल लगता तू तो यतनी मार का भूख है बाना कि गिंतियारी भूला जिवा एक सेग रुपए का परश्कार राम दुलार यादो संकरपुर के धर्ती से बहुत बहुत प्राम असरबात कचा रही आ दि सक्ति दुरगा मतारी लो रिक सेकाली गे सोन बेटा तोसे हमार सवाल हो लोरी कला हम आई बोला कहा पहिला सवाल तभी पानुरिस मनजरी से बियाध करे ले लोरी कला हा माई अरे ये मा छुपा गोली कौन बात बा आद सकती दूसरा सवाल के लिए बेटा ही बता तो सुहाग रात मनू ले अब लोरी खथवा जोड़िके आईसे सरा नीचे कल ले कला माई दे भी हो के सुहाग रात के बारे में पुछ अबू माई गलती होई गई थब आद सकती दूर्गा मतारी कली सुन बेटा उत्तवर गलती ना रहल उत्तवर मन बाड़ ही रहल दुद्द उठल खले तोर नदानी रहल मनजरी के बियाह कई के लेले सुहाग रात मनू ले अब शुहाग रात में मनजरी के गर्ब रह गल अच्छा तो बेटा ही बताओ आज ते 20-25 साल के बाद वापस घरे अईले मनजरी के पास का उगर्भवा भई नो इसे पडल नहीं रे अरे तुर बेटा पैदा भेल रे पाल पोस के मनजरी सयान कईले बा माई के बगल में वो बेटा सुतल बा ए माई बेटा के रिष्टा के कलंगी मत कर बेटा तब लोरी के यांक से यांसु चले लगल हाथवा जोड के याद इसकती दुरगा मतारी के समनवा लगले का पै माई बहुत बड़ी गलती से आज बचा लगलू अगर आज अपने जनमले के अपने हाथे मार देई तो समाज में कहवा लोगन के मुह देखाई कलंग से बचा लगलू माई च्छमा कर दा आद सकती दुरगा मतारी कह ले बेटा तो के च्छमा करो को जब दुनहुन कर रखा बेटाओ जब मंजरी के अपना ले बेटाओ बिरहा का याखिरी भावा मस्टर साथ अरे समारा कैसा लोरी कब बिरवा उजहाला प्यारे नारा दंगरना पादा नारा नारा कैसा लोरा मतार कैसा लोरी के लावा मस्टर साथ जब मतारा नारा कैसा बेटा वारा साथ जब मतार दंगरना लोक कर रेटा compute जलते वneटाषी दिधि कर दो तनлять पैसे खरे वावाओा धजय है! वह हुँ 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 है ही है है कि अधे सकते हैं कि अधे अ कि अधे बसे हैं मुपन अधे सकते हैं कि 50 कि ए और MALE ऐा ऱसने काली कि ए अ रू अॉ चे पारत बारत all राँ अ कि ली की काली कै ये ऑप त्सा वे सक राजा को ऑम को ए ऄू है ऑलो आवत काली के और बारत जतल सबस्क राहला इना participated थे कि परिया समयता बीजया कि भासे अजया कि खिल ओत you जतल सबस्के समय एत्झgos डेगा ज60 क मैं आसा 9क4 हैना झेल मार्ण ड Schuldalnya मार्ण हालो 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 बहुत दहुत धन्यबाद सभी आहरेन का है बड़ा मन लगा के सुना आप सब बड़ा ही पावन सुन्दर पुस्पहार से स्वागत आशिरबाद प्यार दुलार प्राब्ध हुआ घर मालिक महोदे परा मादरणिया श्री प्रतवी पाले आदो जी बड़े भिया जी के पावन कर कमलों से सुन्दर पुस्पहार एक सो एक रुप्या का बहुत बहुत माया प्रस्कार प्रडाम पहुँचे पूरी पार्टी के तरब से मालिक घर पर व्यार खुश हाल रखें दूला दूलां दोनों प्राडी खुश रहें सदा जीवन खुशियों में भरा रहे यहीं सुन्दर कामना है बिया हुई गया रमाएड से हर सभा अलोरिकायन से हर सभा लास प्रास लोरिक बड़ी बहादुरी किये लास प्रास गिरा दिये लास पिलास सुना सुना भाई करोना काल में दुई साल से दुखें दुखबा जहाँ देखा लास पिलास मार काट कई के लास पिलास की राएं आवाज के करोना काल में बिने अमारें लास पिलास तो हमारे सम्मानित आधर ने आपने लिया दो मठिया से आपके ब्राता साहब प्रोफेसर साहब उठाई के पहलोगी कहन को भीया लास प्लास इस सब ठीक ही भा सब बढ़ियां बाद लेकिन कौनो आनंद वाली कहानी सुनावा सिताराम भाई जोने से जनता खूस हो सब दुखी सबेरे से संजह तक तो इसे लखा तहां को एकाग बिकेट गाउं गिर ने जाए लास फुलास तो इसे न है रान सब एक करोना काल में तो चला एक यादों के प्रसंग एहर उस वा लेकिन थोड़ा हसी मजा कहानी में आनंद मिली आप सब के पूरा बिश्वास बाद जब इतना कीमती समय देके आप लोग बैठे हैं तो प्रयास रही यही बदे रखा जात मनो रंजन का साधन आप लोग मनो रंजन के लिए आ बढ़ियां पर संग लोग कहान से सुना अब यहार सतनी के अनंद कहानी ले आप सब अब सब आप सब आप सब कहन भाई लोग को फरमाई सबाई कहन भीया जरूर सुना दिया स्वागत बाप बढ़िया प्रसंग आप सुना उजाला जी से बहुत सुंदर भी रहा का बजाया माश्र कोनों दून बजा दाग्ठ अब भाई कराथ भाई लेक्टम ऐसा ऐसा कार्टून मार देखें दूचे दूचे में राम खिलावन थे वहाँ जोन जोन बात धाई गें बीचे बीचे में भीया हमरे वावावाद क्या कहना है जब से ने ना जब से ने ना मिलल बात यांके बढ़ाद क्या बात यांके बढ़ाद क्या क्या बात यांके तुचा करी भीया जमाना के बलिहारीबया तनिक अपने नमोक के दर खरी थे लेकिन इसा इसा धुन तराना जहो की दी है आज के गविया लोग अब आपों सबके जरूरत परत है यह हुख है लेकिन अईसा गीत हमरी तरब से ना होई या हमरे पार्टी वारलन के तरब से अईसा वक्तब ना होई भी आप सबके सर्मिंद की एहसास होए नाता बहन लोग भी बैठी हैं घर का कारी करम है जब से ने ना मिल बात आगे सम्मानिता बड़े भाई पंचम यादो जी संकरपुर के भूमी से एक सो एक रुपिया के माया पर उसकार उत्सा वर्धन किये जय हो भाईया बहुत हो धनदाद प्रणाम भाई आपके रोज अखिया रहेला इंतजार में दिल भाईल बादी वाला तोड़े आप हमारे पूर्ज आदरने आप श्री बबुजी राम दुलार यादो संकरपुर से एक सो एक रुपिया का सिर्वाद प्यार दुलार चरणों में पढ़ां पोंचे सभिया के नमन्बा जै स्री किष्णा जै स्री राम करिला सुकरिया हम वही भगवान के तोह के बनावले बाटे कौन माटी सांके रूपया इसन बुझाला देख सूरज लगाला के तोह के बनावले बाटे कौन माटी सांके सम्मानी दादरियाद ममसरी लाल जी यादो आपके पुत्र जी हैं भीया के तरब से 50 रुपिया बहुत हो सुभा सिर्बाद बाद जैसे चंदा उगल दर्याओं में जैसे चंदा उगल दर्याओं में दिल भाई लिपा दिवाना दोर पिता के समान आदरने आप स्री राम अमध है आदो जी जिनकी छेत्र में चर्चा है बाबुजी बिर्यादरी के हमारे सम्मान है गवरों है जगनाथ स्वामी के भंडारा में अगर भोजन में हाथ लगाए दें तो अमरीत होई जाए बाबुजी एक लाहे आपके अंदर बाबुजी के अंदर 101 रुपया का असरी बाब चरणड़ों में पडा़ा असरी बाब की प्रतिक्चा है सब भिया लोगन की पडा़ा ये देखें हमारे धर्म के भाई आप श्री भारत प्रताव प्यादो संकरपुर के पाउन धर्ती से पूरन पूर बड़ी बच्पने से मित्रताबा हमारें कर एकदम महतारी तो दुनों जने कर लग हैं लेकिन भाई हम एकदम सगा के संबंध है बभू जी धन है मा जुबहिया को जन्मदी धर्ती पर मा के चरड़ों में हम प्रडाम करते हैं बंदन करते हैं एक स्वेक रुपया का बहुत बहुत पाउन पुरुषकार सब की नमस्कार बाम आवा प्चल भीया अब आप सब एक कहानी से जुड़ें बिरहा की शुरुआत दमाश्टा रावा पुरा प्रयास रही के आप सबानंद मिले और मिली पूरुषकार बाबा बहुत बहुत धन्मद बढ़ा ही पाउन पुरुषकार हमारे छेतर के बड़े ही सम्मानित समाजशोई आप धर्म के भाई श्री जगन नाथे अदो जी ग्राम बंजरिया संकरपूर सपा बिधान सबा धक्च लंभुआ सुल्पान पूर। बढ़ा के फ्रमाईस भी है और घर मालिक जी का आदेश भी हुआ है कि बढ़ा पार्टी के गीत अईसन दुनों तरब से नहोई कि चाहे सब का सम्मान है, सब का स्वागत है लेकिन चीरेई बोले सगुनवाना बड़ा प्यार दुलार आप सब दिये है यह गीत में ध्रक्च जी के सम्मान में तो एकलाईन जरूर हो जाई कहना है क्या मुण रुप्या के पुरुषकार बहुं दुधिया के पड़ाम हो जीते प्रिथभी पाल भी रनावा जीते नेता भाईया भी रनावा चीरेई बोलाई सगुनवा जीते नेता भाईया के पुरुषकार बहुत धन्वा पुना फिर से आपका प्यार दुलार मिला हमारे छेत्र के सम्मानीताब ग्राम प्रधान आदर्णी बड़े भिया श्री हिर्देराम डाक्टर साहिव पुना एक 101 रुपया के पाउन प्रसकार उचा वर्धन किये भिया के स्वागत बंदन नमन है भिया के भी यहां कारिक्रम हुआ था एक समय थी वाबुजी बड़ा स्वागत सम्मान हुआ दर्वजे पर साध्ये बोलाई सबेरे बोलाई बोलाई सारा दिनावाना समाज के सम्मानी था बाबु लाले अदो जी संकरपुर से अरे मोर भीया यह तो जनता को प्यार या हमार सब कहुर कोनों बिजनेस थोड़ी भीया कहा थैन गावाई द भीया इहीं पते तो गावाउ ज्यात्वा संकरपुर से बाबु लाल भीया के तरब से एक सोख रुपिया के माया पुरुषकार बहुत धनवाद पड़ा मुद भीया के साजे बोलाई सबेरे बोलाई बोलाई सारा दिनावाना भारी पडले पुल्हाडी निशन वारे चिराई बोलाई सगुनावाना स्रीमान आप भाई संतराम यादो जी पूरुषकार साथ में आप आदरनी बाबु राम भिलाक यादो जी गराम संकरपुर से बाबा आपके पावन करकमलो से क्याउन रुपिया के लड़का का स्रीमान आप प्यार दुलार प्राप्थ हुआ चरणो में पड़ाम भाई सब भिया के नमस्कार स्रीमान आप बड़े भाई भिपिने अदो जी पूरुषके एक सो एक रुपिया का उत्साबर धन किये बहुत बहुत धनवाद पड़ाम भाभिया के आवा कहानी पे चार लाइन वह में कहना हुआ करता तुम्ही और धरता तुम्ही दुख हरता तुम्ही हो या भोला या बिनासी अनुहोनी कोहोनी कर दे पेछर में क्रिपां के ये सिंधू सिवतांसी के बंसी करूण करंदन सुनी करी के भगतों की अपने अरे घुमाते दया द्रिष्ठी भोला त्रिपुरारी आसुतों सियन बंजी आभाय लवकित नमन सत सत तुमको ये बाध हम बरदारी नमन सत सत तुमको ये भी आए तरिके का अबाज उठावा हलका सुठाई दै ए बाघंबर धारी धन है देऊ में महा देऊ भगवान भोले नात जन्वारी नात बाबा की जैव हो बिरहा में एक लाइनु है कवाली लगल बाश्चर कोई प्रेमी गुड्डू भी अपने प्रेमी का से कहता है क्या कहता है अरे दिल जलाने दिल जलाने का तेरा यजब भंक है तेल जलाने का तेरा यजब दंद है परम सम्मानित आप इंद्र जीत आदो संकरपुर से एक स्वेक उर्पया कपावन पुरस्कार बहुत नमस्कार हो दिल जलाने का तेरा अजब ढ़ंग है दिल जला करके तूने ये क्या कर दिया कर दिल जलाने का तेरा अजब ढ़ंग है दिल जला करके तूने ये क्या कर दिया खत लिखा था किसी और की नाम से परेली फापते पे मेरा पासल जब ढ़ंग है दिल किसी और के नाम से खत लिखा था किसी और के नाम से पर लिफा फेपे मेरा पता लिख दिया भाव में कहना है प्रेम का पुन्य पावानी सारे सागर की गहरोई पर सागर प्रेम का पुन्य पानी छलकता है जब सारे सागर की गहराई तरसा करे भात्य का पुस्पवरी से निकलता है जब हर बसंती की हर बसंती की अमराई तरसा करे प्रेम सम्मानी ता बड़े भाई कुल्दी प्यादो सुमित यादो दोनों भाईन के तरब से एक सो एक रुपिया के पावन पुर्सकार बंजरिया के बहुमी से बहुत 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 के नमसकार पड़ाँ पहुचे मालिक जीवन के हर मोड़ पर खुशिया दे तरक्की दें यहीं से नजम के लाइन बामाश्टर कहानी के एक दम सुरुआत भरे साधना सक्ची हो साधना सक्ची हो तो भगवाने मिलिते हैं निष्ठा लगन से बीरान भाई खिलते हैं कहानी बहा कहा के नेपाल में मसहूर पस्पती का धाम सही है परस्ति सियू की रह्मत जहां सुबह सार है मंदिर के पास में एक गाव बड़ा खान्यारा मंदिर के पास में एक गाव बड़ा खान्यारा पर्लार को बरभन का है नसीबत का भारा नेपाल देश की कहानी है बाबू जी जहां पर पस्पत धाम मंदिर बिराजमान है वहीं के रहवाला एक गुबरधन गुबरधन यादो जी बाब रे बाप मालिक दो टाइम के रोटी तो मवजूद किये हैं घर में एक के चीज के कमी बाया यादो के दुआरे सुकीन भेश रहे लेकिन खाली बाब रात दिन भगवान भोले नाथ के पूजा पाठ करें कि प्रभू हमरे घरे में दूद दही रेल रहाई अजाद रहाई कोनो कमी ना हो के चाही वही समय बनारस के धर्ती से उस्ताद लोग आके गाउं में अखाडा बान दिये कि जो भी नौजवान साथ ही दाओं पेज सिखना चाहते हैं आ जाए कुछती में सिखें गोबरधन के सूचना पहुची के गाउं में अखाडा बनावा जाक अपने बाबु जी से कहन के ए बाबु अरे गाउं में बनारस से उस्ताद आई हैं हम पहलवानी करण करण पहलवानी करप्त करण ना बटवा का बताई भाई इस तो बड़ी सोकीन सोकीन ढूड़ के लाई थे लेकिन नसीब साथ नहीं देए अगर पहलवानी करण पहलवान बना लेकिन चल जा पढूसी कहीं यहां कोहर भाउजाई लगत ही दूचार दिन के दूद हम मांगी लाई यही बीचे में कहूं से हम बढ़ियां भाई इस लगें ढूड़ के लाई देव गुबर धन बाबू जी के बात मानी के चली गे पढूसी के घरे जो उन पदे में उनकर भाउजाई लगत रहें गीतु है बमस्टर वे तर्जबा अरे बाएं गाल के चुमा दे सहाई भाई लूग बड़ी तु लही पाई गई तु लही पाई गई ले तु लही पाई गई ले अमसी पाई में नकर भाई लूग बड़ी तु लही पाई गई लूग बड़ी दुन के लाइन बाद गुबरधन पडोसी की हियां पहुचे अब हुजाई के पने बोलाए ये भाई जी कहीं बोला गोबरधन कहीं भाई जी हम पहलवानी करब कहीं जवन तुहार मर्जी कहाई तवन कराई हम तो कहाँ रोके है कहीं भाई जाई एक बात कहों ये रहे कहीं बोला कहीं दुचार दिन हमका एक पहुआ दूद चाहिए कहीं सुल्ला गोबरधन दूदे कित नाम जिल्ल है जतना दूद हुआ हमार सभाधा से जादत देरीप चला जाता है जह उन थोड़ थाल बचतवा के लड़ी का पियत खाता है चाई पानी बनत बाद दूद ना होई पाई चल जाहिए अस गोबरधन बड़ा सवकीन हो पहलवान बनाई कित घरें भाईस बाहल है गोबरधन के ताना लग तरी भावजाई की चार दिन हम पईयब दूद मांगेत कहा थो भाईस बाहल है कोई इंसानियत नाम का ओही नहीं है कहा जाता है तलवार का वार सहना है सरल कटू बचल का वार तिभारी है कोई न किसी का तुख समझे आज सौर्थ के सभी पुजारी है गुबरधन के ताना लग भुजाई ताना मार देस उपुपरोस के गुबरधन का देखी गुछिया आई गई लिगो लिया कि देखे हमारे बड़े भाई बड़े ही समास्योभी आप शेतर से सम्भानी ताप गुड़ू यादो भाईया बंजरिया से आपके पावन करकमलों से प्यार भरा 101 रुपिया के पुरुषकार बहुत बहुत भीया के पड़ाओं पहुचे मालिक घर परिवार खुशाल रखें यही सुभकावना है समाज के सम्मानित आप स्रीमान सुवेदार यादो जी रघुनवातपुर आप ट्रक के ड्राइबर सहाव हैं और साथ में राज यादो घर मालिक जी के तरब से 101 रुपिया गुड़ु भई सुवेदार जी के तरब से 50 रुपिया बहुत बहुत स्वागत पड़ाम है चरवों में बंदन नमन है भाव भावजी मारति हाई भावजी मारति हाई उहाई पान वात्य पान आवा कंच्थि और फान राज्ड़ू अन्यर्वрий का चाओ आहाँ हरों सब्सक्राइब उत्तर्पदेश के जावां सर हो जाई बोल पड़ी गुबरधम सुनला हमार बाद अरकी निलावा भाईस ताबा तु भरोटी जी हाँ तु सर के आगे हां जानी ठाई लई हाँ तु सर के आगे हां जानी ठाई लई हाँ यह देखें आप आदरनी आप भाई कलू या दो बसावंपुर के धर्ती से क्या उन डुपिया के माय प्रुस्कार भिया के ननस्कार हो माली खुसा हैल रहते हैं तब है आया आई गई बाबु आई गई भोले बाबा के समानावा गोबरधन के जब भोजाई किताना लग गा है तो वहीं से डारेक्ट पहुचे भगवान भोले नाद के दर्बार में कि यहीं बदे हम राद दिन घंटा बजावा थो हीं यहीं बदे जल चड़ी करता ही हम कहां है दुनिया के मालिक हमके आधा पहुआ एक लीटर के दूद्ध जरूरत परित हमार पास पडोस के लोग सब ताना मार दें कि भईस बानला हमार बाब इतना बढ़ियां बढ़ियां भईस खरीद के लावतन सब खाली निकर जातें कह है आपकी सकती भोले ना पहुच गे दरबार में माथा पटक दिए समाज के सम्मानीत आदरनी आप स्रिय जुद्या प्रसाद यादो चवपरिया के भूमी से भईया की तरफ से एक सो एक रूपिया बहुत पड़ाव नमस्कार भगवान भोले ना आपके पुकार करे लगे कि दुनिया के मालीक प्रकट होना होगा कहां है आपके निगा भगवान भोले ना आत का आप संटक मगाने लगा कि कोई भक्त मुझे याद कर रहा है माई की रिजा खुदी आवई लेगी कि आखी मून के कहां मस्थया भोला यही बदे कही थी गाजा भांकम लेवा करा जब देखा एक दम जूमा तहा जूमा तहा जूमा कि आया कहूं सुखबा कहूं दुखबा क्यों को थोड़ा हुजरूरत पर ही आएक मंदिरे खड़ा होई यहीं तो हम जोला लाई कि दा उड़ता ही रहा है है तो संसार है मृत लोक है गिरजा माई कहें ना भोले ना था आपको चलना होगा हां तो जोड के बिनिति करे लेगी कि गुबरधन के पुकार चलके सुना है तर्च के लाइन बहां यह बाबू दरोगा जी बाबू दरोगा जी अरे कवनेगु नहीं आ पधला पियवा मोर बाबू दरोगा जी कवनेगु नहीं आ पधला पियवा मोर आपको चलना होगा जी कवनेगु नहीं आ पधला पियवा मोर बाबू दरोगा जी श्रीमान बड़े भहिया भूल चंद्रे आदो बंजरिया से 101 रुपिया भहिया के पड़ाव नमस्कार सुना मुरे भोला हो सुना यण बंगी हो तोहरा दास करत दा करूल पुतार सुना मुरे भोला हो सुना मुरे भोला हो वे बठें कुना फिर से लाल पिया दो ठुठवा से मामा जी के तरब से क्यावन दुपिया बहुत बढ़ाव नमस्कार पमसे कहे लगी भोला जल्दी से चला और वह लड़ीका के दुख दूर करा तया के सागर क्यान उजागर आप है अंतर यामी ये खोला राहे जोहरत नास बुदारत पर्ख ठाके दुख दुए तैयां नरा है स्वामी अरे मुरे भोला हो सुना मुरे स्वामी हो तैदा लईया के भवसे अब पार सुना मुरे भोला हो जिस मंदिर में गुबर्धन पुकार करने लगे हैं बाबूज रो रो के फरियाद करते हैं भगवान जल्दी से प्रगठवा आज जब तक दरसन होई आपका भोले नाउत प्राण चला जाई लेकिन इदास नहीं जाएगा आखिरकार दुनिया के मालिक भगवान भोले नाउत को प्रगठ होना ही पड़ा दोनों प्राणी प्रगठ हो गए बिरह के टेरी में कहना है ये भाईयान प्रगठ हो गई लेक भोला लहरी निर्चल भाव देखिके यासन सिव का दोला निर्चल भाव देखिके यासन सिव का दोला प्रगठ हो गए जब दुईनों प्राणी प्रगठ हो गई गोबर्धन इतनेम गोड़े भाराइंत परें अज हमार भक्ति पूर्ड होईगे सारी कमे आज पूर होई जाए भोले नात कहन देर जिन करा देर मत करा जवन कुछ परेशानी हो जल्दी से बोला गिर्जा माई कहीं बेटवा चूकवा जिन मौका बढ़ियां मिल्याब वा इनका कैशो मनाई के लिए जवन कुछ परेशानी हो जल्दी से बड़ा दयालू है कि गोबरधन कहन मातारी काव पताई आप तकुल जल्मति नहीं इहां सब चीज बालकी ने कई चीज के दुख कुछ भाह कहीं बोला बेटवा कहन माई दूधनायन है घरन दूधनायन माई भैष नाय लगत बाम मातारी खालिन भैष दुवारे खड़ी भाह कर लो डूट दोड जाए गिरजा माई कहीं अभी हो हम कहीं है भोले नास से हम कहीं कहीं बोल दे महतारी बड़ी पूराम धोन लग गे मास्टर आरे लागल म सवय साड भर गया नदी युर नार गात दिनमा होई गया गार हे नत के दिनमा होई गार हे नत के दिनमा गार गार गात यही तरज में माई गिर्जा भोले ना से बतावत हैं पालक की सुनकर उन पुपार गिर्जा बोली बैनू चार बिन की सुनिला हेत्र पुरार भी पत्वाताई पहर भोले ना से कहीं कि सौमी लड़िका तनी के कुछ संकुचात वा कहाई में हम हीन बताई देत हैं का चाही लड़िका थे भगवाम भोले ना से कहीं गिर्जा बोल दा तोहीन बोल दा कहीं प्रभू लड़िका के घरे 22 बा लेकिन 22 खाली बा संकर जी यह कारण यह कि ज़ोन हम दंप दंप मारी थ। यह एक मुसीबत यह ज़ोन हम गाजा भांक हाइस मजभूर है कहीं कावा कहने ब चलिया निका भाइस हेर कि देए यह हमार कामबा है यह भाइस धून के लिए भियान चारा भूसा न पूर काई पाउ है फिर आई के मंदर हम कहाई कि संकर जी हमका भूसा लहाई द्या है अभी यह चली करी हम गिर्जा माई कहीं स्वामी यह बाप कष्ट दूर करा एक बार ज़रूर पकार सुना लड़ी का के सुन के गीरी जाके बात शिव जी मनन मने मुस्कार बोले नात कहनब तो आई है हमका आप कुछ न कुछ तूपाए करें खोई सुन के गीरी जाके बात शिव जी मनन मने मुस्कार लकडी दिये बालत हाँ खहसके भोला लहरी लकडी यह दिखें आप रभी भहिया के आदरने पूज पापा जी हमारे धर्म के बड़े भाई मोहन लाले आदो पूरण पुरके भूमी से 101 रुपिया का असिरवाद प्यार दुलार बहो दोत पड़ाम बाचरणों में बंदन नमन हो आसिरवाद के प्रतिचा है सब भहिया लोगन के पड़ाम यह देखें आप समाज के सम्मानीत आदरने आप बड़े भाई लल्लन यादो पूरण पूर से 101 रुपिया का पाउन पुरसकार बड़े भहिया का पाउं छूके पड़ाम पा नमसकार पहुँचे भोले नाद कहें गिर्जा अब गवरधन के परिशानी हम दूर कई दे थे कहन बिल्कुल स्वामी आप धन्य है उखें हाथ उठाए अपने माया से लगभग एक मीजर के डंडा निकाले अडंडा देखताई मान तो गवरधन के पैजामा तूक डोरी तूट आपन दुख दूर करें वदे आप हाथ जोड़े बिंती की नी डंडा का करब कहन को बरधर सुन लेही डंडा स्थोरे घरे में दूध दही माठा सबजाद रहे कहन प्रभू ये का का करब हम कहन लई जा भैइस बाघरे कहन बड़ी सौकीन भैइस खियाए पियाए बाबू हमारे एक दम संड के या लेकिन भैइस खाली के खाली निबा गहन खाली रही लेकिन अब आज के बाद खाली ना है डंडा लेकि जा बेटो आप पहिला डंडा जब बादी ये डंडा लेकि जा अभाईस नहवाद होआ दी है अतुरंते पहुचते मान एक डंडा पछवारे खीज की जम दी है पहिला डंडा जब बादी बच्चा पेट डोल गई लागी तुख दर्द सब भागी बाद करें पहिला डंडा मार देवा तो भाईस एकदम तुहार करीब होई जाई गाबिन कहें धन्या प्रभू यसे बड़ा सुवध्या अभमकान मिले कहें लाइजा एक डंडा मार देवा भाईस एकदम करीब होई जाए और वही लागे अगर दुसरों मार देवा है वोई दुसरे का इहसास वोई दुसरे का इहसास मालिना होई जाई खलास घर में खईया दूद भाग दीपत भागी शगर हरे बाप रे बाप कहें दुसर का डंडा मार देवा तुरंत मामिला किलियर होई जाई बच्चा तुरंत पैदा होई जाई गबरदान का अपकोषिक ठीकान इन बाई बाई भाईया है डंडवा पहुतं एमान तो भागाई द है कि टना जल्दी घरनध पहुची तुरंत लू से भाई होई देवा झा देख तुरंत मारी डंडा डंडा लएके तुरंते जो भागे लगे गिर्जा माई कहीं बेटवा काम निकर गया नमस्तु पढ़ां भुल आई गे कहन माई यह उच्छमा की हुँ तुरंते दुनों जने को फिर पाउं पकड़े आसिरबाद लेहें संकर जी कहन लेकिन समहार के रख्या एका खबरदार कहुं यहार वहार डंडा न कहा कहन भोले ना ते का हम बहुत सम्हाल की रख्या बासिरबाद अब चली हम डंडा लेके पहुँचे दुआरे अजब दुआरे पहुचे कहन ए बाबू ए बाबू मारू है डंडा घुमाई के धाई देता कहन बाबू आईगे बाबू आईगे अरे बाब बाबू भडग गए कहन हमार कियावा पियावा लडिक्या भगवान दुलारेक लडिक्या कहन ककरहवा पर कितना ही आवत है कहन बाबू हम सीधा रस्ता पकड क्या होती ककरहवान सकरहवान था नपवान हमका कुछ भथ हो रही ब्याई कहन कहन डंडवा मार घुमाई के धाई देता है कहन बाबू पहले भई इस नहवाई देया कहन दुहाई भगवान की बिटोवा खमरे का होई गया हाँ है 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 होई भी अधन्य बाद भी आ यह देखें परम संबानी ता बड़े भाई जगन नाथ यादो ग्राम बंजरिया संकरपुर सपाविधान सभाद धक्च लंभुआ सुल्तानपुर बंबं बोल रहा है कासी है वा भी अधन्य नाथ के प्रसंगव चलतवा इक्य भी आगे बाबु भाईस नहवाँ दिये अजब भाईस नहवाँ के लाए यतने में गोबर्धन बस खींच की एक डंडा मारे भाईस यह उतना बड़ा थन कई देश कोन तोड के भाईस खड़ी व्या बाबु आवाँ करे भगवान योई कागा कहें यही वदे कहें कि पू प्रणाथ के दिन दंडाया के बटवा मानिगे हम तोरे भक्ति में सक्ति वा डंडा तो बड़ा करामाती निकला तो भाईस यह लगत बदुए चार दिन में बच्चाव कई दे अरे कहन तब तो बेकार कई दे है जा तु बल्टिया तो उठावा के भी यह बल्टिया के जा इस पड़वा भी आईगे बाबु धार फो रही लगे जब बाबु धार फो रही लगे तने में डंडा धराई की घरे भुलाईगे तरी भावजाई की वाई डंडा कहें कहो दो चार दिन के हम पाववद दूध मांगे हमारे तना बेवार गरवड संकर जी कहे रहें सम्हा हमारी के रखे लेकिन कहां रखाता है उनके तो उताव पात लाग भाव गंडा ले पहुंचे कहने भावजी पड़ोसिखियां भावजाई की बलाए भावजी कहीं गुबर्धन जब एक दाउग मना कई दिन के दूध ना होई पाए हैरान मत करा गुबर्धन चलाई जाया हैं से कहने सुने ले हमार बार आवाज नीचे भावजाई गुबर्धन के दूध होना चाहिए दूचार लीटर के तुछ के काम हो हमरे हिया सलाओ कहीं न तुहार दूध लेव नयापन दूध अट जा गुबर्धन यहां से हटीन जाया यह तने इम कहने तेरी भावजाई कि वहाई डन्डा मारे खेच के परदेशी बंबाई में नव महीने से ठेकेदारी जमाए हो मामिल्या गडबड होई गया है जब मामिल्या डंडा मारी के गडबड कई दे है तुम्हां से गायब होई गया हटे डंडा लई के आए दुआरे कहने बाबू कवनों दुधे में कमी तुनाई पावता कहन बटवा अबे तो ताजी भाई श्याक है रच्चव कमजोरी जिन समझा रच्चव अगर 19-20 दूद फरक समझा तुरंत बताया डंडा हाथे मद ताजी कई दे कहन-बतोवा एका समधि रखा डंडा अबहुत सवकीन पाई गया है कहन-बाभू एक चीज गलबर्य होईगी कहन καा फिस्टी कहन पड़शी बाभ जै यहां कहन कह किया कह कहन दूदवध emot दे रहे बाभू हम का बाभू तीन से घराब लाग गया हम कहन समान पठेस पह लाईजी पहेन खबरदार मार्या तु हमार जों का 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 चवरा आप चार जने चवधरी चवधरी कई कि बोला वत रहें तो का संकर जी दंडा दे हैं भाइसी कमारे के तु मनैक मार देता है खबरदार आज के बाद अगरी तंडा घरेम रहे गया इकल जाए हैं से लेके गुबर्धन कहन बाबू का बताई बात सही कहता हा ना रही बांस नबाजी अगर इघरे में रही तो कहूं अंडबंड होत रहे और यहर परदेशी नव महीना बाद लडिकेन के सुधियानें कहन लागडाउन कहन घरे चले कि चाहिए काफी दिन होई ठेकेदार बढ़िया लडिकेन कपड़ा महरारू के साड़ी हाँ डबल पी पाइकित मीठा टांगे दूआरे पहुंचिगे हैं जोने दिन भोज आई कि मामिला गरबढ़ भड़ा संजगो गई यही से लही कोई दिन परदेशी आई गुलावा थान अपने दुलहिनी के दुलहिन बहरे निकलता इन आईन भागवारू कैसे जाई हम अब कास सोची हैं अब तर्जु है ब्यमास्टर है आज पड़ेरी बोलाव कागरी जना राजा दिया है अरे याज पड़ेरी बोलाव कागरी जना राजा दिया है जना दुलहा मूर याई है मोरमन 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 सज याई से लागरी जना राजा दिया है बाप रे बाप दुलहिनी के अपने आवाज देथ हैं बोलावत हैं कहन दुलहिन हमार निकरत नहीं ना कहां गव हो पिंटू के अम्मा ये पिंटू के मम्मी अरे भगवान निकल नहीं तो कैसे निकलें इतने में घरे में घुष गिये हैं ये मार दुलहिन बोलत नहीं ना जब घरे में गव जो मामिलया इसन देखे रे बाप रे बाप बैग वहाई देए खटियाप मीठा वहाई देए डणवाट डाग देए कहन यही बदे कहुदू पैशा बहरे कमा इनके सारे के साथे अभी यही बदे कर रहे समाज के सम्मानित परमादर्णिया बड़े भीयाश्री सुनी लेया दो जी मठिया के पाउन भूमी से बहुत बहुत धनवाद भीया को पडाम है स्वागत है आपका 101 रुपया के पाउन प्रुसकार बहुत बहुत धनवाद पडाम पहुचे आदरनी मास्टर साहिब जी का कहना है कि एक लाइन कोई सिक्षा के उपर संकीत कर दी ये समाज के लिए तो चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो सबको एक समान का दरजा मिलना चाहिए बाबुजी कहना है कि बेटा बाबिटियां खूब पढ़ावा भर के इक्षा लेकिन एक करोला काल में सिक्षा तुरू लब होई के बाब ही या लड़ी का जमन कुछ पढ़े लिखे रहे सब्दाएं भाएं घुमा तहां बिद्याले तो रोक लाग भा ठेका खूला भा पिटवा बिटियां खूब पढ़ावा भर के इक्षा सिक्षा है बहुत जरूरी मितवा जवने कराई नकल नो पैठिके देख परिछा सिक्षा है बहुत जरूरी मितवा आप मास्टर साहिब के सम्मान में हुई गया समय नुसार काम हुई फिर होत रही गीत कहानी पर आई जाएं तने के गोर करें बाबू जी गुबरधन परदेशी दुआरे पने हैं यहर परदेशी जब अपने दुलहिनी के पोजीशन देखे बाब बाब एकदम परेशान होके कहे लेगन कहा होई है करे करहा दुलहिन पाउप गिरिगे भगवान के सवगंद खात ही हम बेकशूर है दुलहा एकदम मिजाज गरम ह तो कहा के बाज एक कही कि देख लेगन कहीं तु बेकशूर है नौनों महीना के पोजीशन आखी के सामने बाब हमका कहत या बेकशूर है तुलहा बोल पड़ा कि अरता है बलहाई उपरे सानी हो गोरी कई के नताओ बहुत बहुत धनवाद इस धरती पर आपका स्वागत बंदन है समाज के सम्मानीत आद्रणी आप बड़े भाई कालिका प्रसाद यादो प्रबंधक जी गरिमा सिच्छन संसतान मुतिगरपुर सुल्तान पुर साथ में आप समाज के सम्मानी तादरणी मड़े भाई कुल दीप यादो रमे से यादो राके से यादो आप बीडी सी भहिया रमे से यादो कानपुर वाले पावन करकमलों से बड़ा ही महान प्रसकार 201 रुपया का उत्सा बर्धन हुआ समाज में भहिया के पड़ामबा 1002 पड़ाम नमन है ये देखें आप स्रीमान बभलू यादो जी पूरनपुर से ना ना बढ़ा है दबढ़ा है पूरनपुर के भूमी से 101 रुपया बहुत दहन बाद पड़ामबा भहिया के गरिमा डुबायू खान दानी हो गोई ना दानी दुलेनिया कहे लगी विश्वास करा हम एकदम बेकसूर है अईसन कौनों काम नहीं कहे ही कि समाज में आपके सर जुग जाए लेकिन दुलहा एकदम बाबु जी जब पोसीशन देखतबा ओके कापता कोई डंडा कमा मिलाया भूख पिया सब दूर होईगे यार गुबरधन के बाद सुनला बाबु जी कहे लगिन बटवाई डंडा लई जाए कि दूर बहाई दे हा गुबरधन कहें बाबु अब तो डंडवा हम लईन जाता ही बहावई कहते है भाइशी ये ताजी कई देवाई भाइशी ये ताजी कई देवाई दू ये चार दिन के भाइश बच्चा कहे बे बराबर दूर देदवा तू भाइश ताजी करता कहन बाबू हम कहें बड़े उधस सक्ति भक्ति लगाए भगवान भोले नाथ के नजर घूम की डंडा मिला भाखिर भवाई देता ही यहा कहन लई के चलाई जाया गोबरधन बहुत बड़ी गलती किया तो पड़ोस में अपने भवजाई के डंडा मार के गोबरधन डंडा लेके निकल पड़े काफी दूर चला गए कहन का बताई अबे के हम कहां बहाई देई कहुं जमीन पर बहाई देई के उक हाथे लग जाए बहुत दूर निकल यह एक कुछ दूरी पर गए एक गाउं में चवधरी के दुआर रहा संजोग गति उही दिन चवधरी के बिटिया के बरात आवे वाली बाँ बड़ा सौकीन कुवा बनावा वही जनवास लगावा चवधरी पानी पिये के बेवस्था सब उही कुवा से कहें यहां बरातिन के कि बराती आवे वो ताजा ताजा पानी निकाल के ठंडा ठंडा यही से दीन जाए तो बरधान इतने में पहुँचे उनके सामने उहे कुवा देखाई पड़ा कहें नवे से बढ़ियां स्थान गी तुह बाँ कि कहा हमरे सुर्गी गुरू जी गावें अरे लागल लहना में आगा कुझाई कोई से लागल लहना में आगा कुझाई तर्षी टे लाजल यहा थान आगा कुझाई कोई से लाजल लहना में आगा पुना फिर से 50 रुपिया के प्रुष्कार आप ठुठुआ के भूमी से लाल जी आदो बहुत बहुत पड़ाम धन्रबाद कनवा के बाली जैले हो ठावा के लाले मगिया के सिन्हुराम चाई कैसे लागर आवे आदो अरे बापरे वही इक कुवाना में डंडा पहाई दी हले वही इक कुवाना में शक्टा मुखिया के बिटिया के आयल बरतिया अपनिया पियाई सब करई सब गतिया मिहनत माजे दूरी सब पाही गई ले वही कुवाना में डंडा करते है कि कुवाना में डंडा पहाई के फरार होगा दी अगरे वही कुवाना में डंडा पहाई चाहिए होई गए जब वहां से चल पड़े साम के बेला में जब चोधरी के दुआरे बरात आए जितना सेवादार घर के नौजवान साथी लडिका सगियान रहें सबके चोधरी कि तुम टाइट कहे रहें कि सेवा में कौनों कमीना होके चाहिए बरात इनके सामने सबके पहले पानी पहुचावा साधा हां मुध होएं फिर कौनों दूसार आइटम चली लडिका एक तम टाइट हां बल्टी भेरे और सारा बिख डंडा को ही पानी मुतरी के बारे भगवान हो बराती सब बढ़ियां इस परे मारे हां गरदा जारत की गाड़ी से उतरे चाचा पानी बाईया पानी कहन भाँ भाई बहुत बढ़ियां सम्मानी सेवा बहुत बढ़ियां हो रही पहुचताksom reco हैं हाँ चाचा पानी प्या पहले आप सब मुखारी किरा हा थमुधोवा पाइक बन्हदभा है पाइक पैक होध वो मिठा बन्हदभा आप सब पहले मुखाद्ध होआ जेका एक गिलास थमाई दें हां अधी गिलास पीता इमां करो ब्लोट तूट जाए करो हुक टोट लिए कि न बटन टूट गे जितने मेन आ हरे बाप ये बाप जितना भृती रहा है आ है। येकर मा मीलया गर्बड आई कि अनुम हो की लें अरे घगवान क्योंण प्ति आईगी है तार शोच कि चला रहे बृती में क्यों क्यों पारिन पारी पारिन पारी जतना बराती रहाएं दुढ़ाई सो बराती सब यह से यह कई रोईयां सब अरे बाप रे बाप मुसीबत बढ़े गे गीत बतल के मस्टर अब परंपरा बारीत रिवाज के अनुसार जोने गाउं में बरात आवा था पास पडोस के माता बहीं लोग सब कहा थे चला देखी आज फलाने खीयां बराता आई बे दुलहा कैसन है बराती कैसन है चलगरी के गाउं वाले समाता बहीं लोग आई के जब बरातीन के देखे बदे पहुंची कहां या रे बाप रे बाप हरी मोर बहितनी हो कहां यह इसे बरातीन देखे या भी तक जिया हो इधातीन भाता अईसे बरातीन देखे या भी तक जिया हो इधातीन भाता खड़ा होई बराती सब लख़ई तक जिया हो इधातीन देखे या रे बाप रे बाप आईसे बरातीन देखे या रे बाप रे बाप आईसे बरातीन देखे या रे बाप रे बाप आईसे बराता डेखे या रे बाप रे बाप करके नारी वाला कम रहे समारी भारी भाईली दूर गतिया ये बापरे का जितना अबराती सब एक तरफ से गड़बड होईगे अरे बापरे बाप दुलहा के बाप बरात माली का गुआ कहे रही लागे कहनी याँ वा अरे भगवान अगुआ पकड़ के आएंगे कहनी यही विवस्था के आए बराती देखा तहा अगुआ कहे नापन बराती तुख देखा यही बराती कहे रहे लागे कहो अगर खाली होते हम तब हो कही ठीक ठाक पाए हाँ जहीन की देखा तही से भगवान अगुआ है लड़िका के बाप बरात मालीक कहें ऐ चवधरी लड़िकी के पिता जी चवधरी आय न संधी संधी से जब भेंट भें यही भईया हम हमरे बराती के हाल देखा तहा कहो बे कुछ न खाए पिये एक एक गिलास पानियों को सोजे नाई पिये आए देखा तहा पोजीशन है उधरी कहन दोहाई भगवान की कोने साई सुदिन से नका सब कहां सब पकड़ के लाया भगवान बहुत बरात गाउं में आई हमरे लेकिन कहन हम घरे से सब ठीक ठाक लई के चला रहे दोहरे दुवारे सब पड़ाई गे इनके सब कितार होई गया जानकार वो जा सुद्धू वहां इसब हमके लगदबा कोनों उपरी वयंबरे आब हैं पहुंचन जहां लवांग सटायन धर्ती पर सब एकदम हलुक आई जही हैं के विश्वासवा सुद्धू ओजहा पकड़ के आई गें चवधरी के दुवारे और एक वहांत काने पर धाई के लगे दे बीदे उता मनावाएं सुद्धू कहन जब से ओजाई सिखे ही यस मरीज जिन्दगी में पहली बार कहो जो उनकाम महरारूक है तो उनकाम बाराती समारे आँ भगवान इनके सब के होई कागा हाँ लगे मनावे कहाई जैननी कहाँ वाला गायू यह तानी बेरी अई रिये नारा दोला पहरा के है तो होता का भाशे पूखाराई तो रते वहता मोरें आवा दिली आते आवा मुरम यारी आई हो ना आवा दिली आते आवा मुरम यारी आई हो ना जितना धीले जहां धरला सकरी आई हो ना आजया प्रगट कैदा सकरी बे मरी आई हो ना लीना तो होरे भारो से जितना भारी आई हो ना लवांग पे लवांग धर्ती पे सुध्धू हो जा तमाम फूल माला अगर बत्ती सो लगाए देभी देतो तक अनेको देभी देता का नाम गहराए लेकिन जतना बराती रहां क्योक पेट बीस से उनईस ना भा सुध्धू कहन चोदुरी एक गिल्यास पानी लावा हम फिर कसब अपने करतब हम चूकबन भगवान कह बताई हम पानी कहां देर हो तुधू दरीका पानी लेक दम तैना तहां कहन काका पानी पिया देखा फिर देखा है सुधू ओजा जैसे आधी गिल्यास भार मुहिम लगाए आधी गिल्यास पीता इमान काच खुली गया कहन चूदिरी जोला हमार पहुंच आई देहा चलता ही दुवारे हम कहन भगवान कहो तु दुख हराई आई रहा कि दुख लेले है तुख लेले है कहन जाता देखता जों दुढ़ाई सुबराती है कि जहान ने काक्ठ हलुक आई गया हुए हमरे ने आई गया हुए सुद्धू अब चला जा कहा करवे अपने करतव है तो खोब के है सुद्धू ओजा कहन भगवान पता ने घरा वाले चेन भावात है कि नाई चेन पर उकते हैं हम जही से आई रहे वस्त जाता ही ना यही दूवरवा बड़ी हैरानी हुए है पांपट के लाइन बगाना ए अरे सोखांगे चलल नाई सोखांगी वही कुवर ना में आई बैद जी लेके भाई दवाई वही कुवर ना में जब सोखांगे चलल नाई सोखांगी वही कुवर ना में आये बैद जी लेके भाई दवाई वही कुवर ना में जब सोखांगी यह उहां से मामिल्या उनकर गडबड होई गया तो वहीं कि एक जाना माना बड़ा पुरान बैद रहे जड़ी बूठी के बड़ा अनुभा चौधरी कहने मौका बढ़िया वो बैदो का अंदाज लिए बहुत बांका थे इतनी जड़ी बहे जड़ी बाद बुलाई के आये बैद महराज कहने चौधरी इस सब बराती ये नहीं सबके देखाए कबा तवाई ये नहीं करेख कहने नहीं बराती के ठीक कराऊ ठीक करा बयद भाया कहने खबलाज जवन जड़ी बाद बहुत पुरान इक काउनो उस बिमारी न हो या गयस पेट बकोट ले बहने कर सबके जतना बराती रहे कहों गयस बान ले मनाई मन में सोचा तहां भगवान कुछ खायों पिकतनाई चला रहे कि बीस आइटम खाई के बाद कुछ धिल ढाल घरहीं से रहब तवहीं तखी आए इस बान ले बैद महराज एक जने को जोन सब से आगे लाइन में खड़ा रहे हैं उनके पेटे पर इसे ब कहें तू गोलगपा ओ टिकिया समोसा मतर पनीर के लाला तू यह तनी बुजुडी कहाई के आई या गयस उनके पीछे वाले जिभावान थमारे कहें तू खा काई खाई रहे हैं कहें ने थोड़ के खाई रहें एसे बाकोट ले बा तू खाली पेट लालच के मारा चलाया कहें अब समझी के सब इसे नहोगा या कैस घवडा जिन कहें एच उधरी तूर से आए बाए दराज दें सब के दिलासा हो कहाई पहले पानी हमाई प्यावा हमाही बहुत प्यावा अरे कुवा के पानी तुरताई दिये थमाई वही कुवाना में अत्कु कहरता का ले पास समझा था भी आना एक गिलास पानी वनहू पियन जोनहाल बरातिन के जोनहाल पडोसी भवजाई के जोनहाल सुधू वजा के वही हाल पैदो के आलह के लाइन कहना बाँ हाए राम अरे पूरब के सूरज बाबू अरे पस्सम से उगले भाईया प्या कुल साबलो गभारी तो चांको हरा पुछ लोग जाके खबर ठान हां पे बतावे बाबू पाई के खबर आया याई गई ले ठान हे ताव गाओं के प्रधान जी कहन जाए कि कम सकम ठान हे पितला दे दे इसूचना दे दे इक उनके हलका में इसन इसन पोजीशन ओतबा जाके बताए कि दरोगा जी इसे इसे हो गया दरोगा जी कहन इसा हो गया नई नई इसा कहन चला साहब दे दरोगा जी पहुंचे तुरंत कुरसी दीन की साहब बैटें बैटें कहें साहिब अधिकारी है साहिब सूबा मनई पहले आप पानी पिया अभी समस्या समझाई कैसिन भवा तुरंत पानी दीनी के दोरोगा साहिब के सम्मान में कुरुशी पे बाइठी के साहिब पिया इलागे पनिया रावन हुके पेटवा में डोले लाकुमार हुआ दोरोगा जी जब गबड़ा आई गे कुरुशी पे बाइठे बाइठे जब पानी पी के निबरी तव है पोजिशन गड़बड होई गया हुई में चकलका बिल्ट टूट ही गया चवधरी कहन साहिब खड़ा हुई के देख ले अब रातिन के हाल साहिब देखा दरोगा संकोज के मारा सरम के मारा कुरुशी छोड़ता ही ना कहन काव देख ले जो नहीं हम देखा ही आई हम खुदे बश्चे वही आई भगवां कहन चवधरी हम उठीना इसकते ही कहन का है साहिब कहन पहले निचव असकूर्शी यह कहिचा खींचा तब ही खड़ा हो गया कुछ पूच्छा जिन्यार वह याल हमरे उबाद हरे बाप रे बाप यही नयावत हैं उहें पानी पी के सब गलबढ़ होई जाता हां अब इतने में वही नगर के राजा के जब सूचना पहुंची तब वो राजा आ गए पाई के खबरियां तब राजा यहां ही गई में मनवा में राजा जी करे लिन भी चार बाद जब उसनगर के राजा आये जब राजा आये पहुंचे जनमासे में चुधरी कहे लिगिन की महराज की जय हो महराज जी यही नावत हां सब गलबढ़ाई जाता हां वो जहा के बुलाए बाए दिक बुलाए दरोगा साहिब आये उन्हों गलबढ़ हुई गया अहां परी ब महराज पानी पिया खबरदार पानी न पिया पहले इस समस्या के समाधान हमके समझेदा दिमाग दौडा दिये राजन पहले हमके इबतावा कि कवन आइटम देह सबकर कहें महराज कुछ नपूरा मीठक पाईकी टब घरिन में बाए केवल सादा पानिन के वाधी गिलास प बड़ी बड़ों कहन पानी देत कहां साख है तो यहीं कुअ से राजा कहले कुवाँ से इसका मतलब पानी में कुछ कारण है यग बड़ा लग्गा मघोए कैंम के लावां अगर कुछ लाला गया तो गोबर्धनों सुनी पाए रहें कि भगवान हम जमन सोच कि बहाई दे रहें उत्तों सब उल्टा होई गे हम सोचे कहूं जमीन पर भाई देब्त क्यों कहांते लग जाई यही बदे हम कुवां में बहादिन को कुवां में डंडा कभी खुतरी गे सब बराती ग गोबर्धन के बबु वो पहुंची गया रहाई जब डंडा निकाला गात इतने में गोबर्धन के देखे गोबर्धन के बाबु जी की बटवा खाड़ा भाई ही कि करतूत आगर यह डंडा बहाए नहो तो बराती यह सब गड़बडातिन ना कहन महराज डंडा हमें दीन जाए कहिन काकरव डंड़ा तुद पहले जब डंडा अपने हाथ में लिये तो यह डंडा घुमा के मारे गोबर्धन के अलगता इमान जवन हाल सब के उह हाल गोबर्धन के बाबु जनता ही यहां के जहां दूसर का मारे हाहा लिए को आग दो पता ही नह रहा बाबु तो जहां दूसरा मारब तहां के लिए रोई गया एक डंडा मारे गोबरधन के जब मामिल्या एस होई गया वही लागे दूसरा को बजाई दी है पट से डकार आई मुहें से लड़ी के बुहीं गिरी गया केतने मदरोगा खड़ा होई ये कहें काका कहा रहा है काका डंडा यहां लवा अरे बाप रे बाप जितना बराती रहा है कहां भगवान होई के आई गया आपन आपन पीट सब घुमाई दे अरे भगवान एक एक डंडा सुद्धूव को पता लाग कि आज गरह कटा दिभे ओ पढ़ोजाओ आई गें बैदव महराज पहुचे पड़ोशु को पता लाग होई भवजाई के रे बाप रे बाप एक डंडा सब के लाग पीठी पे सब के गरह कटिगे बाबा लडिका तो सब को पैदा होई के जम मुहें से जेकर लडिका जन्म लई ले ले धर्ती पगिर हैंवो कम सकम दोई लाठा दूरी खड़ा हो हैंसाल Maßnahmen काहले लेकर ख़डा है भवाल सचोरी पहुài है जाहिए ले लोटी सब कहने चैहे गाड़ी छोड़ा चाहे जिन छोड़ा आइ चाहे आइटम कोने चलति पॉनु क हम सब कुर तो आतिन रात नիकरी जाब हुआ हाए ले जे का क्यों ना पाली ओ सब हो गई नेपाली अखरी प्रमाढ है गाने का कहना हुआ खड़ी में अरे मही मा महान बाबा तोहरी पसुपती ताध मांडू नगरी आपसाए भूबत पस्पत धाम मंदिर में जो नेपाल की धर्ती पर विराजमान है बाबू जी पस्पत धाम मंदिर में महराज उस डंडे को ले जाके रख दिये बाबा जब पस्पत धाम मंदिर में वो डंडा रख दिया गया तो काठ के डंडे के कारण उस अस्थान का नाम काठ मांडू भी पड़ गया पस्पत धाम के मंदिर में उस डंडे को रख वाए अरे सिव के साधक जाकर के स्रतां से सीस जुकाए तगावण सिव के जयकर याप साइब हो गावण सिव के जयकरिया बसाइब हो पती ये था भाबू जी भगवान सिव का शमतकारी डंडा सिव का बरदान आखिर का रोडंडा पस्पत धाम मंदिर में रखा गया भक्त लोग जाते हैं पने मन की मुराद पूर करते हैं गुरू बिहारी गुर्गनेश गुरू रामी देव हितकारी स्वर्गबसे चंद्रिकंग कभी कभी भारत बने बुजारी प्रगट हो गई ले भोला लहरी गावेशी तरां भांगरत के दिर मंचोला प्रगट हो गई ले भोला लहरी तबाबु धने धने दसवा महार हालो हमारे बड़े भीया पिर्थबी पाल जी के तरफ से ये सुन्दर पुष्पहार और एक से गुर्पे का पुरस्कार दे करके आप सम्मान के लन बहुत बहुत प्राम आसिरबाद कचा रही सब भाई इनकी नमस्ते प्राम अमरे माश्टर साब कोनो गीत बजावल जात हुआ कवन गीत वा माली आए हुआ हुआ है रोकले रोकाती नहीं चे आखिया से नीरिये लागता की बेधासा करे जबा में पीए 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 प्यार जूटा कही दुनिया को दिखाने आजा तुनियार से मिले के बाहरे आजा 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 हो आजा बहुत बहुत धन्यवाद मास्टर साहब के दिद बनी बाबाब बड़ा मेहनत कई लन क्यूक क्यूश प्यार चलत होई उकरे मन में बड़ा अंदर अंदर गर्मी उठत होई लावा फुटत होई मन में एक सट मासट चलत होई प्यार बड़ा बढ़िया चीजी हो ला तो चैनी आप लोगे कैसन भी राज सुने के बाई बताई नहीं तो अपने मरजी से हम सुनाई अजब ले आप लोगे बिचार बना तो तब तक मास्टर कुस्त नहीं बजा कि आवा बढ़ी आप मन रंजन हो हमरे माता बहीं भी बइठ लई हमरे भीया चच्चा दादा लोग भी असल लगा के बिठ लोगो आई बजा कि कांड ठीक बाब कांड हो जई अले कुस्त नहीं हो अले कुस्त बजा कि आवा में बजा कि अले कुस्त नहीं भी आप लोगे असल वाप लोगे लोगे था नहीं हो माइचल बना पणिया गीत मजवलन ए गीत के आप लोग यूटूब पर जरूर सुल्ले होई हैं हमरा आवाज में अजे भाई ना सुनने होई आप सर्च कर लिए उज्जाला यादो अफिसियल आप लोगन के हमरा चैनल पर इगाना सुने के मिली कोनो मरद बाद चोरी कलहलस क्यों दूसरे के घर में ना अपने ही घर में और रात भर चोरी कलह जब शुबेरे के चोर पकड़ाए गया आई के मिहरारू अपने ननत से कहलेबा का कहलेबा मैस्टर साथ रतिया कैसे जरिया जड़िगा जोर छोती ना न दी प्याबचासा दोले ला ख Hanım पीआ बचास दोले ला İ पीआ बचासा दोले ला पिया वा जास बोलेला रे पिया वा जास डोलेला पिया वा जानी क्या वारिया दिहली खोल छोटी नान दि नतिया सवाल कदलस कलसे भावजी जब उचोरवा गयल तो कुस चोरव लसतना भूजय या कलस एक वही नी जब चोर घर में घुसी कुछ ना कुछ ज़रूर टोइट आई आचा तब मने मन मुश्कराद भूजय या कलस का कहले बाँ धीरे धीरे धारे लाग नारमी कलाई या सोजिया से कोटी गईली भुईया वई समाईया तियो नाघी बारे दिहला बारे नाघी भागे दिहला तियो नाघी बारे दिहला बारे नाघी भागे दिहला मुहमा दबल कई नाहि समचे नाघी रपिया पैसे नाचे छोटी जालादी नाचे जबल जबल जोटी जालादी प्रस्तुतीवा कान और भी रस्तुनों मिला के रही लेकिन आप लों से चाहब की आप लों गई सही सांती बनाव ले रही पीश-पचीश मिर्ट के आप लोग टाइम देए बढ़िया सभी रहा हो जा मास्टर सब आवा आप लोग देए नाप लोग देए तो अप लोग प्रस्तुनों अप लोग दो आप लोग दो भी आप लोग दो अप लोग दो खुद को फोजी चला चनमदों में करिस्ता निवाते हवे कश्क्य वरदी तो भार से निकल कर अगये नारी कंदा पलतिकर केलाते हवे चाय खाते हुए जा नहाते हुए चाय सोते हुए फिर फिर नहाते चोकंदा पड़ी गई दिहाद गई दिहाद बनते हुए रत्तरंजी तो हुआ जी निकाहे पंदा पंदा देखी आज हमारे हिंदुस्तान की सबसे बड़ी समस्या है हम मंज के माध्यम से कहना नहीं चाहते है लेकिन सबकी मजबूरी है जो अभी आप लोगों ने देखा किसान अंदोलन किसान अंदोलन में चार महीना हो गया अच्छे सचाई आप लोग बताइए कभी मीडिया वला दिखाया कोरोना बड़े आइडिया से फेखलत बार अर सरकार के पता मेडिया वले के पता पबलिक के मारे के बार अब कईषे मारे के बार आप लोग खुश समझदार हुआ क्योंकि ये राजनीत की मैं राजनीत की बात करूँ डारेक्ट हम विराहा पे चलते हैं बात करने लगेंगे तो बहुत ज़्यादा बाते हो जाएगी इसलिए कहना है विराहा में एक लाइन कवाली का टुगड़ाबा अफगे लिएक टापे में, बात राजनीत की मैं ये रिख तापे में ते राजनीत की समय की तो फड़ावी शी तापे में टापी में छाड़ावी कर दो का बन एक लागा, कर बना घरा, कर दो को का बने पलाए, का इन एक लादा है, आ मे एक लादा है। हाले, ओ भी तो प्यारा जंगसाली जंगसाली जामानो के, ओ लवारो पे पानी तो जंगसाली । जमानो के, ज़ लवारो पे पानी मबनी भितु पाने थे चम पर्य भितु पाने थे ए बाबू कहानी कहां से कई से लिह हनगल माश्टर हमारे भाउजी दुसमनों को रोक देते हैं भलाई जी यहां कि पने को छोख देते है काच कर छुटी अपनी संजे कर पलान चला बाकी दई तकस के घर से लो जावान चला ए बाबू सबसे पहिले आप लोग कहानी पर गवर करेंगे कहानी कहां सली चिला जासी जासी के रहने वाला एक ब्यक्ति विरहा का मतलब आप लोग संजी ला कि मेनो कर कहानी हो ला कहानी अगर बीच में छुट जाई तो बिरहा का मतलब खतम हो जाई गौर करेंगे बाबू जिला जासी करेने वाला संपत जिकरे आउरत के नाम रहल रेखा भगवान तीन गो यह उलाद देले हुए अब है मिरतुन्जे संजे तीनों बिटवा अपने याप में हुए लेकि संजे छोटा बेटा तील में बड़ा आर्मान बार मैं फाउजी जवान बनूंगा देश की रक्षा करूंगा दू भाईन का बिया भयल अब है मिरतुन्जिक घर में जैसे का तैसे सब पडलबा लेकिन जब संजे का साधी भयल एक आर्ती नाम के लड़की से नाम कभी बाबू बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेला आर्ती दुल सहिन बन के घर में एलिन घरा का रूपर रंग चेंज हो गया संजे का दिल के आर्मान पूरा भयल खुली भरती निकललबा संजे गयलन भरती के लाइन में खड़ा भयलन फाउजी जवान बन गयलन ए बाबू ड्यूटी पर से घरे आना जाना लगलबा वही बीच में आर्त घर भावती हो जाती है नवा महीना लगलबा बाबू प्रसौप बहला वह यह मालकरी ना चुकाओं वला यह लगली बात देखें नवा महीना लगलबा भाउजी जवान मारे खुशी में आउलाद के करना प्यारा हो ला पेटी हो चाहे बेटा फौजी जवान छुटी लेक घरे आई गेल हुआ अभी तीन दीन बीतल बाबाबू बच्चा पैदा हुआ ओ था बेटा घर में खुशाली कम माहल बा दुलहिनिया यारती अभी सउरिये में बा अतवले भाईया हो संजोग देखा सीमा से खबर आई गई संजे कुछ फउजियों की जरूरत है सीमा पर चले आईए अब संजन सारा अर्मान सारी खुशी अपने दिल में छुपा लेता है और करता है क्या जरा गवर करेंगे बिरहा के सुनने वाने भाईया बाबू एक फउजी जवान की जिन्दगी क्या होती है माश्टर सहा गेत बाब बिजोरबा कौनो किरकेट के खेलारी बा फिल्डी में मर ले बाद चवकाई उर्छका सिंगल तो कभो ले बाद अखर दुपारिया का टाइम हो आयल देवरवा देखलस भाउजाई के पुरा खोल के सुतल हो का खोल के सुतल हो तो एक के बार में कही देता भाउजाईया दरवजवा खोल के सुतल रहल अद देवरवा का खिलस उजह उन बैटवा लहले बा भौजईया के जाई के इक कमरिया में बगलिया इसे खोद धलस भौजईया जोर से चिहु कल कले हे देवर बभुआ इतोहर आदत हमके तनिको निक नहीं खिल लगता अशा तकाल गला कि खिसियानी बिल्ली खमभानों छे देवर वा यहार वहार लगल ताक है अधकते थकते तो ले भौजईया के बेडवा पर एको चीत देखिला लस तक कहत कमर्च शाहा ए भौजी सुन भौजी ए भौजी का करबो तिन तिन गो तकिया लगवादे वरवा पतावा तनि बतिया ए भौजी का चरपो तिन गो तिन गो तिन गो तिन देखिला लेकिन फिरहा पर ध्यांदि हैं बाभू संजे करता है क्या आमरे माइचर साहब कई दिल का बात वा एई गीत में इलहाबादी लॉंग वेज में लोग हलका से चेंज केके गादिला कैसे गावले माइचर उड़ती ची रही अक हैं मारा बेमाव कुणों प्रमारा चगतियों प्रमारा फिरा पर धान दाई बाभू भाउजी जवान कैलन का कहा कैलन चलती हलाए भाउजी भाउजी आई में जिनके चलती हलाए भाउजी भाउजी आई में जिनके चलती हलाए भाउजी भाउजी आई में जिनके गड़िया के गेत परसे डौमा की वरिया अखेत खरियान निरिके पेल बास परिया अरे बेरी बेरी देख है परिवार वोरी घूमी के चलती हलाए भाउजी भाउजी आँ में जूमी के अच्छा बताई न आप अगर परदेश में जात होई है तो बीबी बच्चा परिवार के छोड़े के मनना करत हुई अभी जो तीन दिन का बेटा है कैसे छोड़ करके फौजी जवान जा सकता है लेकिन देश भक्त है जवान चल देता है इड्यूती कहां लगती है जहां हिंदुस्तान पाकिस्तान का बर्डर बां जो शिंदु नदी हे जो शिंदु नदी हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बटवारा करती है शिंदु नदी के टड़ पर जमान तैनाथ है तब तक होता है क्या कज भार के गुजार आगजा बुकार हो करक्षबनि आरा बड़ाई आपदापदार हो क्यात काया गजा भार के गुजार आहागदापदार हो तो हरे बाप के बपाउति का समीर नाईखे इंदस्तान तोन खाये वाला खीर नाईखे तो हरे बाप के बपाउति का समीर नाईखे अरे शिंधुन न दिया के रस तेर से आई गई लचो रहो ते खिली है लसंज फाट देहियां को दो रहो तो हरे बपाउति का समीर नाईखे हिंदुस्तान के शिंदु नदी से हिंदुस्तान में खुशने की कोशिस कर रहे हैं तब तक हमारे हिंदुस्तान का फौजी जमान संजय का निगाह काम कदलस बारे फौजी जमान उठा लिया हाँ पहत यार और करता है क्या कर रालाचλα नाह छाय पाधन जमान जमा बढकर सोगो यार यजी जो नलबां जमाह पास्टान का टापास्टों बstyह जमाई जमालाचल मेर्त बढकर स्पटों नद्र मासvänd हो तक है जान हो येदानौ येदानौन मैं टार जात चैस्ति झाईंम हो भी जान हो पॉजी जवान संजय के हाथ में हथिया रहे निशाना साधलिया और जो पापी पाकिस्तानी थे जार में छुप रहे हैं पॉजी जवान गोली चलाना सुरू कर देता है तर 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 गोली चलती है दखी बाबू पांच यातन कबादियों को मोट के घाट उतार देता है संजय लेकिन अभी दो बचे है कहां से कैसे दुश्मनों की संसनाती हुई गोली रखसाती है संजय अपने आपको बहुत बचाया बहुत संभाला लेकिन शरीर का बैलस बिगड़ गया फौजी जवान नदी में गीरा और डूब गया वे छुक जाते हैं फिर भी उनका जुर्म निरंतर सारी है अउनके दस तस फौजी पर हमारे हिंद का एक फौजी भारी है हिंद कफोजी संजय का अतापता कुछना पाए है अशिंधु नदी में कई जगां जाल डाल च्छनवाए हैं शहीद घोशित हुआ जवान बिंडेट वाडी का दा हुआ अदसलाख रुपईया मिला आरती का जीवन तबाह हुआ चाथ मात में बदल गई अब सपने सारे सपने है आरती के ससुर संपत बोले जो सबसे जादे अपने हैं गावर करेंगे बिरहा के सुनेवले भीया बाबू जवान नदी में गिरता है पुप जाता है भारती सेना लगातार कई दिन तक उस नदी में जगा जगा जाल ड़वा करके बाबू खोजना शुरू करते हैं ए भाई ए भाई पीछे जों दूरे लों बतिया हो तो तरह से दूरे चल्या तक टिश्टर बूद बनी नहीं भीया थोड़ा दूरे चल्या नहीं तो यह के समने में बैठां कई दिन लगातार खोजते रह गए जवान लेकि संजय का पता नहीं चला तब सरकार हार करके सहीद घोशित कर देती है संजय सहीद हो गया घर पे खबर जाती है बिना लास लहले ये बाबू अन्तिम संसकार हो जाता है कैसे परिवार कर्श सकता कैसे बरदास कर सकता है लेकिन धीरे धीरे दिन बितता है ते रही ही भी बीत गई बाबू कर के भारे सरकार द्वारा 10,00,00 का एक चेक मिलता है किसके नाम संजय किया का पत्न आरती के नाम जब दस लाक रुपया मिला तो परिवार में खलवली मस गई सब की निगाहें चेंज हो गई जो संजे को बेटा बांता था आज संजे से नफरत करने लगा जो विधवा बहू है आरती को लोग देखना नहीं चाहते हैं क्यों सिर्फ तस लाक रुपया ओ सब के दिमाख में बैठ गई ओ जहर बंगल बाबू जहर का बीज बुवाई गया एक दिन आरती का ससूर संपत बड़े प्यार से आरती के बुलाई के अपने कोठरी मिले गई लन अले जाए कि अंदरों से दर्वाजा बंद कईलन अब बंद कईके संपत कहलन का गीत लगलबा गीत से बढ़िया भावबा संपत अपने बहु से कहत का बड़न कि त्यहालस पाउजी आजे अम्मा उतिया केकी मातिया अरुपायाई हो जाई जाहरावा पेती हो घरावा उतिया केकी मातिया अरुपाया जमातु कादा हामरा की नामसे अखारा चाकरा बखाले तो अराखे कामसे आपस में कईली है जागारावा पेती हो आप मेरे तुन्जे दुलार अब होई देखा आरती का ससुर को लें बेटा तुझे भी कम है मुझे भी कम है दोग तो दोनों लोगों को बराबर है क्यों तुम्हारा पती था संजे मेरा बेटा था एक काम करना बेटा जो परिवार में नफरत हो रही है न इसको हम और तुम मिल करके नफरत को दूर कर देते हैं आरती बोली बाबू कैसी नफरत मुझे तो कुछ नहीं पता है तो संपत बोलन कि आरती बेटा जो दस लाक रुपया वो सहीदी रास मिली है जब तक पैसा तुम्हारे नाम से रहेगा अब है मिरतुंजे आपस में लड़ते जगड़ते रहेंगे मेरी बात तु सुन बिवात का जड़ खतम कर दे और दस लाक रुपये का जो चेक है हमारे नाम से ट्रांसपर कर दे अब मैं वादा करता हूँ जब भी खर्चा करूंगा तो सिर्फ तुम्हारे नाम से परिवार में मैं एक रुपया खर्च करने वाला नहीं हो भई देखा एतना बड़ा विश्वास देवावत हुआ आरती के पास पैसा रही तो जगणा होई असंपत के पास रही तो जगणा खत्म हो जाई आरती पोट गई पिखर गई शरीर कापने लगी ये क्या कह रहे है बिदाजी हथवा जोड के आरती अपने ससुर के पैर पे गिर के बड़ी उची बात कहलस बाबू आरे मोरे राम रुपईया तो हके लव कैबा भोजे जी अतलास हो गई ला पोटा यह उपतो हिया यह पतो हिया यह पतो हिया देखिए हर इंसान एक समान नहीं होता है आरती रोती है बाओ जी आपैसा कुछ मत कहिए आपको पैसा दिख रहा है ना मुझे वो पैसा नहीं दिखाई दे रहा है मुझे मेरी पहार जैसी जिन्दगी दिखाई दे रही है मैं क्या भगवान का बिगारी थी इतने कौम उमर में जवनिय में बिधवा हो गई लिए ओ बाबू मेरा बेटा है इसके बारे में आप सोचिए हमारे बारे में सोचिए आप पैसे के बारे में सोच रहे है पैसा तो हाथ की महल है आज है कल चले साएगा है कल चल जाएगा है पैसा सुनिए मेरी बात तब ले उसम पतवा समझ गया कि अब ही अरतिया केतनों कहवी पैसा ना देई मारे कुशा मेलाल आई के बहरे पसीना पोछत ओही चरपईया पे पैर पे पैर चड़ाई के बैठल अपने बुढ़िया के बलूलस कालस अभय कमाई एक लुटा पानी लईके आवा दिमाग बड़ा खराबा बुढ़िया घरम से पानी लईके आई बुढ़वा का पसीना देखते बुढ़िया घबड़ाई गई सवाल कालस कालस बुढ़वा कालस बुढ़वा कैसर पानी पेकत हुआ हो ऐसे पुछले रहाए पुछले के तरीका जब जनकारी नहारा है ले ते मन बोलन के नहीं बुढ़िया कालस किया रहे बुढ़ावू इपरे पसीना छुटत बाँ तब तो दोर सही बना को दिक्कत दना बाँ बुढ़ावा कलस देख रे बुढ़िया तबे तठीक बलेकिन दिमाग बड़ा खराब बुढ़िया कलस का भेलो बुढ़ाव कुछ भेला का कुछ नारे वह अर्थिया उद्दस लाक एक रुपया काप आगाई तो छोटकी जहाज हो गए लिए उसमाने उड़त बाँ जमीन पर उकर पैवे ना पड़त बाँ अब बुढ़िया के मिली गए जगा कालस तो आसे तो पहले ही काली बुढ़ावू उकुलक्शमी बाँ उकर गोड़ी अच्छी ना बाँ हमरे ला कालिक की काल मुझा और ओर आम हो अलला उके काई ला रामाओ अहां तो होंक ज़ल्दी एक हाई लगल बुढ़िया ना खड़ा बनाई के रोव है बुढ़वा कला सोन सोन बुढ़िया को रे अर्तिया खाई सुन हमान पूरा परिवार मिल के अर्तिया के खाई अए गाम को लोग क्यों पता न पाई देखा बाबू बिचार बदल जाता है परिवार का सिर्फ दसलाग रुपिया खाती बुढ़वा तै करिलस बुढ़िया से देख बुढ़िया अगर हमार चेहरा तर देखल चाहत बड़ी तो आज के दिन से अर्तिया का खाना पानी बन देखे मेरे बाबू क्या यही इंसानियत है पुरे परिवार के लिए भोजन बने लेकिन आर्ति के लिए ना बने आर्ति भूखी प्यासी सो जाती है परिवार खा के सोता है लोग आप सोचिये कितना दिन तक सहेगी आर्ति की तवेत खराब हो गई लेकिन किसी से कहती नहीं है क्योंकि यो फोजी जवान की बीबी है मान मर्यादा को बचा लेती है आर्ति की तवेत खराब होई छोटा बच्चा है जो मा का अस्तन पीता है और दोध पीरे के नातकारे उस बच्चे की भी तवेत खराब हो गई एक पहु अपने लिए कदम बाहर नहीं निकालती है लेकिन एक मा होने के लिए आज आरति अपने कदम को बाहर निकाल देती है छोटे बच्चे को लेती है और लेकर के हास्पिटल चली जाती है डाक्टर साहब उस बच्चे को देखते हैं बड़ी नाजूक हालात है डाटना शुरू कर देते हैं एक इसका बच्चा है इलाज नहीं होगा अरे बर्चा मर शुका है इस बच्चे को तीन चार दिन पहले मर जाना चाहिए था कौन लेकर आईए आरती जाती है बाबू डाक्टर साहब बोले ले जाईए एपने बच्चे को चल दी बाहर लेकर चली जाओ आप तक कहां थी आरती हथवा जोड के रोवे लग ली डाक्टर साहब आप छुटका भगवान बानी लोग कहेला सिकिंड गाड होने डाक्टर साहब मेरे बेटे के जिंदगी बचा लेचिए डाक्टर साहब मेरी मदद करिए डाक्टर साहब मैं बहुत विपत की मारी हूँ सायद मेरी बात को आप सुन लेंगे तो आपको भरदास नहीं होगा डाक्टर रुख जाते हैं हाँ बोलो क्या बात है क्या मजबुरी है आर्थी बोली डाक्टर साहब मैं एक सहीद की पतनी हूँ मैं भी धवा हूँ मुझे सहीदी रास दसलाक रुपया मिला है उसी पैसे के चक्कर में या करके परिवार के लोग नफरत करते हैं मुझे मारते पीटते हैं यहां तक की मुझे भोजन तक नहीं देते लेकिन मैं अपने पती की मर्यादा बचाती रह गई कई दिन कोही परिवार के लोग मेरे बेटे को लेकर के हास्पिटल नहीं आए मेरे बुढवती का सहारा बनेगा डाक्टर साहब को दर्द आईल ए बाभू इलाज शुरू कर देते है लेकिन बारे दुनिया के माली कोहल जला के जेकर राम न भीगरी है ओकर का कोई भीगारी इलाज हुआ उस बच्चे को आराम हो गया अजब या आराम हुआ तो डाक्टर साहब बोले आरती आपका बेटा स्वस्त है आप घर ले जा सकती है लेकिन तीस हजार रुपय की जरूरत है बिधवा है कहां पाएगी तीस हजार लेकिन मेरे बाभू हिम्मत करती है कुछ लोगों से उधार रुपया ले करके और कुछ पैसा बैंक से निकाल करके आरती जब हास्पीटल के तरफ चलती है तो घजब हो जाता है जुव्यारती का ससूर संपत है सारा लोकेशन अपने मुठी में लेके बईठल होए कैसे पता बाग की छुटी होखे वाली बाभेटा का तीस हजार रुपय का इंतजाम आरती कर रही है आज लेकर के हास्पीटल जाएगी बारे गदार ससूर एक लाक रुपया में चार वो बदमास फिट के इलस आरती का जान मारे बदे और बच्चा को मारे बदे चारो बदमास पैसा के लालच में आकर के बाभू नहरी के पुलिया पे बईट के इंतजार करत हुआ आरती के आरती बिचारी जा रही थी तमाम अवर्ते आई और गई लेकिन जब आरती जा रही थी तो चारो आपस में बिचार की अरे यार इस सफेद साड़ी में है मांग में शिंदूर नहीं है मुझे तो लग रहा कि आरती है एक बदमास उसमें से आवाद दिया मेडम मेडम एक मिनट आप आरती है आरती रुख गई हाँ भईया मैं आरती हूँ आपका पती संजय सईद आरती बोली हाँ जी भईया जी हाँ मैं उन्ही की बिभी हूँ हाँ हाँ आप लोग पन आरती समझ गई कि मेरे पती के लोग दोस्त है लगता है मुझे पहचान गए हमारी मदद करेंगे आरती जब यह पूछती है कि आप लोग कौन अत्तवलेव पपियवा बाभू होय आरती का यह मुहवा पकड़ के दाविद हलस अवजिये बन हतवा के पीछे पकड़ के यही बाल के पकड़ करके बाभू नहर के पुलिया से एक रोड कटा था दोनों तरप अरहर का खेतरहल ओई खेतवा में ले जाई के आरती के पपियवा सो पटक धलाए अब पटक के बाभू यही छतिया पे चड़िके हो लातन मुकन घुस्चन बारई शुरू कईले होए आरती रोती है और कहती है जरा गवर करेंगे पथल सा कलेजा पिघल जाएगा बाभू के देखी अमर पाल यादव पूरन पुर के धरती से एक से गुर्पे का प्रशकार बिरहा के भावपर लेकिन बिरहा प्रगवर करेंगे बाभू आरती रोतर के कहती है क्या सवकय से अरवाज कर छिनला गोसाई आयर छिनला गोसाई आहो पाई बाता मरल के तुमार जी टेंगो भायल पाहमर आलहर सोगा नावा के राला जारो रत तिसा आजार पे टाक्टर के देवे खातिर छे कपकार आवे खातिर लावता नेरो पाया ओं भाहर जी शेनुराता ओ जलल भाया कोखिया ओ जारा जानी कोखिया ओ जारा जानी अखरे दो भाया पारिवार के देखे मेरे बाबू आरती रोती है भाया मुझे मत मार ये लोग मैं कई दिन की भूकी हूँ बहुत चोट लग रही है मैं एक भी दवा हूँ मेरा बेटा या नाथ हो जाएगा फिर भी ओ पापी नहीं मान रहे है आरती अपने गलती को पूछती है क्या मैं गलती कर दी हूँ अगर जाने यंजाने में कुछ गलती भी हो गई होगी तो आप लोग चमा करिये लेकिन मुझे मत मार ये तो फिर आरती का दिमाग काम कर दिया लगता है जो 30,000 मेरे पास है उसी पैसे के चलते लोग मुझे मार रहे है पैक का चैन खोलती है आरती 30,000 रुपिया निकाल करके उन पापीयों के हाथ में रख देती है फिर भी वो पापी मारते क्यों 30,000 तो पलस हो गया तब तब उसी रास्ते से एक फाउजी जवान जा रहा था संजोग देखिए अचानक उसके मुबाईल पर फोन आया फाउजी जवान बोला हेलो अत्त तक चीखने चिलाने की आवाज फाउजी जवान फोन को रखवा दिया भाई फोन रख तो कोई महिला है पे सहारा लासार है मदद की जरूरत है फाउजी जवान इधर उधर देखा तो समझ में नहीं आया अजब जुक करके बाबू अरहर के खेत में देखा तो एक औरत पर चार पापी जुटे हैं फाउजी जवान के कंधे पर बैक था निकाल करके फेक देता है और दोड गया जब आरती के पास जाता है तो चारो पापी जवा चार दिसा में आरती के छोड़ के भाग गयी लन लेकिन है फाउजी जवान मेरे बाबू जा करके एक बदमास को पकड़ लिया यही कालर पकड़ा और खसीटते हुए फाउजी जवान लाया आरती के बगल में उठा के पटक देता है अब पटकला के बाद यह ठेगुनवा ओ पपियवा के सीनवा पे लगाई के अच्यार के हुनी जब हुमुचलन लगने सा रुपया गिनने जब के च्यार के हुनी लगी रुपया गिननी अजब च्यार के हुनी लगल फाउजी जवान के हुनी न आप उठाय गीर जाय उठाय गीर जाय फाउजी जवान खीच लिया तमाचा तब तक उगड़गड़ा आए के काँ पे लगल भाईया मत मारिये हम लोग चोर थे बदमास थे लेकिन एक रहीस इंसान बन गए भाउजी जवान नीचे सूपर देखने लगा अरे साला अभी तक एक अबला कुमार रहा था तब तू तो बदमास था अजब कहां एक तमाचा लगा अब तू रहीस बन गया भाईया सुनिए हमारी बात हम लोग क्यों मार रहे थे ए जो महिला है न इनकर नाम आरतीवा इनकर पती संजय सहीद इनकर ससुर संपत दस लाक इनके सहीदी रास मिललबा एक दम साफ साफ बतावड बली नव लाक रुपिया इनकर ससुर ली हैं एक लाख रुपिया हमान के दी है कौट जब आरती के जान से मार दे हल जई और आरती का बेटा जोन हास्पीटल में बाव की दूनों के मरला के बाद एक लाख रुपिया मिली भाईया हमान पैसा के लालच में इसन काम करी आइसन कदम उठावल गल दो भौजी जवान कुछ बोला नहीं सिर्फ सोचा अरे वही संजय क्या जो मेरे साथ ड्यूटी कर रहा था हम लोग एक कही सेक्टर में ड्यूटी कर रहे थे उसकी भी भी कुछ नहीं बोला अब सोचने लगा कि जब एक लाख रुपया में आर्ती का ससूर आर्ती को मरवा रहा है तो आज मैं चारो बदमासों से बचा करके आर्ती के घर भेजवा देता हूँ तो एक ना एक दिन उस पैसे के चलते आर्ती का ससूर आर्ती को मार डालेगा ओ चारो बदमसवन से फौजी जवान कहलन के एक काम करिए आप लोग जाईए जाकर के संपत से एक लाक रुपया ले लेना और इस आउरत को मैं मारूंगा अये इसी जगा मार कर फेकूंगा पेपर पत्रिका भी नहीं बोलेगा चारो बदमास चल गई लन अजाई के तीन चार दिन लगातार टीवी पर नियूज देखें पेपर सुभेरे सुभेरे पढ़ें कत्तो कुछ ना पताबा तो चारो या आपस में विचार करें कि चलल जाऊ आपन तन खहिया ले लिहल जा एक लाक रुपया संपत से लिहल जाई आप चारो गयलन संपत दुवारे बरस करत हुआ काम हो गयल संपत कला हाँ मुझे पता है आप लोग नए लड़के है सफाई से काम करेंगे संपत इसारा करने पीछे पीछे अंदर चलिए पीछे वाले दरवाजा से चारो अंदर गयले बुढवा बरसुरस कही के मुहों धोई के गयल बुढ़िया से कलस क्या हो बुढ़ा देखा लू न तो उसे हम कोहली न की अर्तिया के साथ यहिसन काम करो कि कोई समान न जानी देखा इस नया लईका हुआ सफाई से काम कही लन खतम हो गई अर्तिया लिवा एक लाक रुपिया दा अब बुढ़िया जाए के मुस्कराए के बाकिसान खोल लोस अच्छा तक कहीं बुढ़िया के बिटिया के साथ यही सन होद तब बुढ़िया के पता चला तब मरत तक कोरोना घोसित हो जा एक लाक रुपिया लिए कि देट में बाबू अचारों बदमास लेके नव दो ग्यारा हो गई लन आई यहां का बात आप लोग छोड़ी जरा से दिमाग आप लोग ले के चला जहां फाउजी जवान के गोली लगलबा जहां नदी में डूबलबा उहां का होत्मों मश्टर साइब बूद बूद इस्वाद कि अज़ साइब कि चला तो सबस्के एरे भूशे कि situation customer पाउजी ले समाराला हाथे ली आई फेजा अरय ये का दिन मले तारी भी भागदा पतर से बागदा आप देखें बाभू गाउर करेंगे बिर्यामार दू मिनिट रहे गई बागदा दो मिनिट के बाद उठा बैठी आप लोग करेंगे पिरहा का याकरी समझ ली है एक मला चाता है कहां मिलेटरी कैम्प में सारे फाउजी जवान बैठे थे जाकर के बोला जहीं सर हाँ जहीं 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 खोनो तुम मला बोला सर में जात का मला हूँ मेरा काम है मचली मारना जरा मेरी बाद सुनिए भाउजी जवान इसारा कर रहा नहीं नहीं यह लगता है जासूसी है साला पाकिस्तानी है हें हाँ एक हिंदुस्तान का राच ठोडने के लिए आया है आपने आपको मला बता रहा है हिंदुस्तानी बता रहा है हथवा जोड के मलाव कोलस साहब जो सिंधु नदी बना ओई छोड सा हमार जोपडी बा हमार काम बा मचली मारब ओई से हमार जिवी का चलेला कुछ दिन पहले का बात बा ओई नदी में गोलास बहके अवत रहल हम बड़े गोर्ष देखली तो हिंदूस्तानी वरदी रहल नाव के बढ़ाय लहली लसिया के उठाई के नाव पे रखली जब साहब बहरे ले के ली न मारे भीडा से दिल पागल हो गए लहल उलट पलट के ध्धान से ओही जवान के देखतर लिकेऊ का लाल सहीद हो गया ख़वन दूलहिन पिधवा हो गई तब तक निगाह साहब काम कैलस फाउजी जवान को ये गोली लगी थी कंधे में और हलकी हलकी सांसे चल रही थी सर मैंने देरी नहीं किया किसी से मदद नहीं लिया मैंने उस फाउजी जवान को ले जाकर के हास्पिटल में भरती कर दिया सहाब फाउजी जवान को आराम हो गया है मैं इसलिए आया हूँ कि मेरे पास इतना पैसा नहीं है उस फाउजी जवान को हास्पिटल से निकाल करके और उसके परिवार्ष मिलवा दू चलिए सर देख लिजिए फाउजी जवान जब जाकर के हास्पीटल में देखते है तो सब की निगाहे चौका चौध हो गई अरे इस संजे किशी को भिश्वास नहीं हो रहा है मीडिया के लोग पहुचे या सवाल कर देते है अरे संजे आप तो सहीद हो गए थे आखिर जीवित कैसे मिले तो संजे बताया मुझे याद है पांच यातंकवादियों को मैंने मारा एक गोली आई मुझे लग गई मैं अपने आपको बहुत संभाला मेरे सरीर का बैलेंस बिगड़ गया मैं नदी में गिरा और ढूप गया अई इसके बाद क्या हुआ मुझे पता नहीं सारी बात इस मल्ला को पता है मेरे लिए भगवान हो गया ये मल्ला मीडिया अले टीबी पर देखावत हुए जो संजे सहीद हुआ था वो जीवित मिला हास्पीटल में मिला कल संभान के साथ सैनिक संभान के साथ संजे के घर ले जाकर के संजे के परिवार से मिलवाया जाएगा टीबी या बाबू पूरा हिंदूस्तान देखत रहा लो वहाँ वह टीबिया संपतवा सरवा देखत रहा कहें का उकरक्ष्या फुटल लई कि हिंदुस्तान से बहरे रहला भारत में रहा अच्छा अब पुरा हिंदुस्तान टीबी देखत बाँ अजब संपतवा देखल टीबी तपने बुढिया के पहिले बलवलस कलसे बुढा यह उमर में गंदा गंदा फोटू देखला हो हाँ चीपकल रहला टीबी यह पर टीबीया टीबीया दिना रात के लिए रहला बुढावा कलो यह नानी नहीं तो सिनिया चल जाए साहले पुरिया अन्मारी सचस्मा उतार के पोंश के लगा उलस हो भाईया अजब टीबीया पर देखलास बुढ़िया ठाक को हो बुढ़ाओ इतक होनों हमरे संजय मति लगत वा इसे हमां लालो रहले बुढ़ाओ आज बड़ी दरद हो तुमा बुढ़ावा कलस है बुढ़िया अखिया भूट गई लिए का रहे तो देखत ना बाती अरे आपन बेटा संजय बारे संजय देखके हूँ का कुछ बिगले ना रहली सारी खुशी घर में आई गई अव कुलक्षमिया के जाते खुशी गिनावत में संपतवा कलस पहिली खुशी आरतिया मर गई बुढ़िया दूसरी खुशी दसलाक रुपया हमरे नाये ट्रांसपर हो गई लोई तिसर की फिर नोकरी करी रुपया कमाई रे अरे पचवी खुशी न बुढ़िया संजय या कब बियाह करबनो यतना पहिया देहेज ले बे काउं तोला पडोसा देखी अब होई देखा अब होई नो पपियवा के धने चाहत बा अतबले बाबू हो धीरे धीरे दिन बितल बा संजय को लोग लेकर के घर आते हैं पूरे छेत्र का भीड यूटलबा सिर्फ संजय के देखें बदे काहें जो फाउजी जवान सहीद हो गया था वो जीवित मिला तो कैसा होगा ऐसा ही मंच लगलबा संजय बैठलों में मीडिया वाले जा करके फिर सवाल कर देते हैं संज मिला जीवन धान मिला संजय इधर उधर देखत हुआ बाभू कला भाग सारे पहले में हरारू लई का खोजे दे संजय की निगाहें कुछ खोज रही है तो कहा यला भाईया माईन का निगाह बढ़ा तेज हो ले संजय का माई घरवा मसे आई ली असंजय के मार चुना मोना लगावे लगली है यहाई लाल तो कि पताबा हम तोरे दरत के बुजध बनी लाल जे करीब जेकिया तो अरखोजक बहीरा ओकर यखिया तो के खोजलस ना हो लालव पता नहीं कवने मर्दे के साथे भाग गई लाज तक कुछ पताए ना चलल जो फाउजी जवान इमोशनल में था बाबू गुशे में आ गया बोला मा ऐसी नारी की मुझे कोई जरूरत नहीं है आप टेंसन मत करिये अत्तबले बाबू हो गजब हो गयल अगजब का भयल पूरी पबलिक जुटलबा वही पबलिक मसेख थे आवाज आईल जोन करजवा के चीर लहलस आवाज के कर रहल कैसर रहल माश्टर अरसाइया सोरा कटि गाईल समय आका लाहे हमारे माने का सनुरवा आजिरत बाया बाहे अरसाइया सारा कटि गाईल समय आका लही हमारे मांगी के सनुरवा जियत बया बही पूरे भीडिये पीछे मुण के ताके लगल अरे कौन बत्तमीज अवरत है जो संजे को अपना पती बना रही है अच्छा के उद्धे खले ता ना रहल पबलिक पहिचानत ना रहल लेकिन बिरहा के सुनेवले भाई या बाबो गवर करेंगे आवाज को पहचान गया संपत अब संपत को हो सुड़ी गयल संपत अपने मनवाई में सोचत हुआ कि बाप रे बपा यर्तिया बाँ कि यर्तिया को हम सकल को उन्हों कर बहीन बाँ लेकिन उस सरवा एक लाख रुपया सब ले गई लन अब ही संपतवा समझ गयल की अर्तिये बाँ भेदवा छुपावे के मले डिबा का पानी उठाउलस अब पेटवा यह पकललस अन्ना खरा बनाई के बाबू धीरे से पतिल की गली पकलललस समझ गल संपतवा की अब भेद खुली ना अब तब ले बुढ़िया याई अब बुढ़िया याई की अपने बेटवा संपत की अकवरिया में पकड़ के अर्य स्वारी स्वारी संजै की अकवरिया में पकड़ के बुढ़िया लगल जोर जोर से चिल आए का ललौ ललौ अरे लाल लाल अहाँ ये डाइन खड़ी हा डाइन कहाँ ये समान मा अब ये करतलिया उठाई तो तरे कूल समझ में आ जाई बुढ़िया का लाल लाल कहाँ ये वाक्यम चुड़ाई लिहो कई से जाया तो के छोड़ दे थी ला बुढ़िया चिलाती बा अत्ता में बाभू थड़ाम से बुढ़िया गिरल भिहोस नखरा बना ललस अलोग समझे लाई की हाड उभर गल बुढ़िया का सब बेना डलावत बा तक बाभू हो यारती करीब में अईली संजय के हाथवा जोड के पैरवा के गिरत मड़ी यारती अत्तबल संजय खीच कर मारा एक तमाचा आरती गिरी और बेहोस हो गई अजब होस में आती है आरती तो रो करके बाभू बड़ी उची बात कहती है जो कलेजे को चीर लेगी बात क्या कहती है आजा आजा आई सन कैसा लीला है को साइया तो देखा वाला अकोछे दिन जीन गिया हम के भी भाव के जिआ वाला इसी पिरहा के भाव पर संबान किये हमारे बड़े भीया छोटे लाली यादो राम नगर के धरती से 200 रुपए का प्रशकार सभाईन के नमस्ते प्राम आज सिनबात कचा रही और ए हमारे बड़े भीया लगातार प्रशकार देकर के संबान किया हमारे धरम के भीया है बहुत आप काली का प्रशाद यादो प्रबंदक महुदे गरिमा सिक्षर संस्तान मुद्करपुर सुल्तान पुर के धरती से साथ में हमारे बड़े भीया जी के हमारे कुल्दीब भीया जी है रमेश भीया जी है राकेश भीया जी बीडीशी है और रमेश यादो कानपूर वाले भीया भी आप हैं ए दो सुरुपे का प्रशकार बहुत बहुत प्राम आश्रबाद कचा रही लेकिन बिरहा पर ध्यान दिया बाबू बिरहा का याखरी भावबा आरती रोने लगी हाज जोर करकी स्वामी जी बिधवा बन के जी रही थी जी ले रही थी लेकिन आज मुझे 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 मुश्किल हो गया पती देओ मेरे सामने और मुझे ठुकरा रहे है मुझे पहचान नहीं रहे मैं कहा जा सकती हूँ तब तक बाबू फीर खीच कर मारना चाहा फोजी जबान संजे तब तक दूसरी आवाज आई और दोड करके पहुँच गया कौण? देवा नन फोजी जो आरती को बचाया था बोला संजे तुझे जंडे इक तिरंगे की कसम है तुझे तुझे तेरी बरदी की कसम है अगर यारती को एक तमाचा छुया तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा संजे रुख गया भाई अरे तू कैसे यहाँ? आरती गलत काम कर रही है तो उसको नहीं मारेंगे इसमें आपका क्या जाता है? फाउजी जवान बोला सुन भाई मुझे पहचान रहे न हाँ मैं पहचान रहूँ देवानं जो हमारे साथ हम लोग साथ में ड्यूटी कर रहे थे भाई सुन आरती मेरे धरम की बेहन है और मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि आरती को मैं ले गया था किसलिए ले गया था किसी पराए पुरुष के साथ में आरती नहीं गयी थी आरती चरत ही नहीं ये आरती एक फाउजी जवान की बीबी वफादार है आप संजे भाईया अपने पिताजी को बुलाईए ए भाईया संपतवा लगल खो जाए असंपतवा का पते नवा चार छेगो लईका पुलन कहां रहरी के खेते में जाए के वह रहरी के चार वो पेड़ पकड़ के दूठ सत्तर वाली मार के फेट हो ये था चारो लईका गाईलन देख ललकल एक का संपाथ चला घरा चेक बट थो चला भाईया बल उलन है चारो लईका देखना की जवरी करत कलर रहूरे पेड़ गड़ थो अचारो पकड़ के हाथ गोड टांग के लई की आईलन संपत के कोई संजे के सामने खड़ा कर ले आप संजे के सामने उनकर बोलिये न निकलत थो नसा उतरत नाबा कलम कौन है तब तको देवानन फोजी सवाल कर दिया पिता जी आप एक लाग किसको दिये थे अरे जवरू संपत के आधी नसा रहना खतम आप उनके होस अवे लगल कला भाईया तु हुआ के अरे हमा लईका मिलल हमार पतो मिलल हमार पोता मिलल आए एक लाग रुपया का इस जहर भोगा थया अरे जब से हम जवमार बेटा सहीद भयल एक रुपया जहर खाए के नाराल घर में आज एक लाग रुपया का बात कर थो अभाईया जा हम अपने परिवार में खुस बनी बारे तेवानन फौजी सारी बात को बता दिया किसी को विश्वास नहीं हो रहा था चारो बदमासों से संपर्ग बना कर रखा था अजब भुला लिया चारो बदमासों को तो सारा साबूत जब सामने आया तूट गए मम्मी और पापा पूरी पबलीक के सामने हाथ जोड़ करके कापता हुआ फोजी जवान हार गया और बोला पिताजी फैसे के चलते हमारी दुनिया उजार रहते माई तू कोहत्रलू की आरती दसलाख रुपिया लेके कौनों के लेके भाग गई मैं पूरी पबलीक के सामने कसम खा करके कहा रहा हूँ पिताजी ओ दसलाख ले ले जीए अजब तक मैं जीवित रहूँगा सर्वीस का पैसा या अधा घर भेजवाता रहूँगा अगर पिताजी मैं सहीद हो जाऊँगा तो जो सहीदी रास मिलेगी उसको ले लेना और माई हो हम जात बनी दुबारा चेहरा ये परिवार में देखावे ना याई लेकिन आज से समझ लिया कि तोहर पतो हो कौनों के लेके भागल रहलू भगली बा अब पिताजी आप समझ लिजिएगा आपका बेटा संजे सहीद था और सहीद है भूजी जवान चल देता अपने बीबी बच्चों को ले करके अतब तक आरती बाभू ये इसे पिछवा मुड़ के तकली हो कल जवा भाट गयल ओ बुढ़िया बुढ़वा का दिरिस्च देख करके आरती बैठ गई और अपने सया भूजी चवान से बड़ी उची बात कहले बड़ी का हुआ कर जदार यम्मा बाबू क्या यहसान के आहां में के छोड़ा सयां में के जड़ाई आने के अरय हप्पागा लेका जागमागा बाएला पापा खारे अरय मागे का जड़ा भाजी चापागा अरति बेट गई पती से पने हाथ जोड़ करके कहती है पती देओ मम्मी पापा को देखिए मुझे दर्द हो रहा है मम्मी पापा जो हुआ जो कुछ भी मेरे साथ की है जो मुझे कश्ट मिला मैं उसको सह ली तो मुझे लगता है कि सहने के नातकारे मेरे मांकम सिंदूर वापस आ गया और मुझे क्या चाहिए मैं ये कह रही हूँ मैं किसी और की बेटी हूँ इन लोगों की बहू हूँ लेकिन आप इनके बेटा हैं मम्मी पापा बहुत बड़ा आर्मान लेके पैदा कहिले बड़न तो मम्मी पापा के मठ्ठूकराई श्वामी जी साथ मिलेके चली फाउजी जमान पीशे मुड करके एक बार मम्मी पापा को देखा मम्मी पापा के बोलिये न यवता न रोईये यवता खाली टकबाई ये सब भीले बा जाता है फौजी जवान आरती के बाद को माल लेता है और अपने बीबी बच्चों के साथ अपने मम्मी पापा को भी ले करके फौजी जवान ड्यूटी पर चला जाता है आज भी वो फौजी जवान ड्यूटी कर रहा है अब परसो संपत वक्ते रही भी हो इजे यह खाए तो बिरहा का या खरीबा बिरहा के सुनने वाले भाईया बाबू कुछ गाव बजाव में गलती भाईय लोई ते आप लोग छमा करने का कष्ट करेंगे लेकिन एक बाद जरूर गोर से दिमाख में रख लीजिएगा दुनिया में रुपिया पैसा बहुत कुछ है लेकि सब कुछ नहीं है मेरे बाबू पैसा तो हाथ का महिल है आज बाद कल चल जाई बिरहा के या खरीबाब आपकरिण पीर के खरीबाब आपकरिण के खरीबाब धो आजिए आजिए गाई आजिए जा देजिए जा आजिए हलो बड़ा बड़ा यहां बिरहा सुने के मिला उजाला जी के तरब से होजी जवान की कहानी का बजाओ थे माश्टर करो धुन बजा दिये एक कि तेरी पायल की जनकार तेरी पायल की जनकार पेह नजर तेरी पायल की जनकार तेरी पायल की जनकार तेरा दिल किसका घर है मुझे ना खबर तेरा दिल किसका घर है मुझे ना खबर हो तेरी पायल की जनकार तेरी पायल की जनकार बार डंडा एक डंडा नहीं समरा है देख लब भाया हर जगां बताए डंडा कि मुहे से लड़ी का पायदा होई गया जेकर जेकर जरूरत होई चला जाब है भाया बताव भाय कहे चला ठीक भाभाई हम मान थे लेकिन एकर सोच समझ लेके चाही जहां इतिहास साक्षी बाबेद पुरान गवाह भाभा वह ध्यान दे देके चाही बात बात आजा तो बात को परक न दे तो बात रुवत हो सीता जी के जनम्भा रमाल गवाह कोड करेंगे बात को कहा जनम्भा हाडी में मिट्टी के घड़ा में सीता जी के जनम्भा नव महीना चार दिन बहेंगे गरी में कोणों लड़ी क्या कि दाब दे जमीन पर प्राण निकेल जाए उनकर जनम घड़ा में भाए तुलसी दास जी लिख दे हैं यह मूर्ख रहे एकर मतलब जूटे लिखे यहां गनेश भगवान के गरदन संकर जी काट के हाथी के जोड़ दे मनाई के गरदन यतने में हाथी के गरदन यतने में एका सोचे के चाही के कैसे सटी गया जब यह सही होई सकत तो डंडा समनाई नहीं पैदा होई सकते और एक बाद महावली हनमान जी जो नहीं समें लंका दहन किये आपन पूँछ बुझावे बद समुद्र में आये और उनकर पसीना गिर्या रागहो मचली पसीना पी गए अब पसीना के वह अगर पी पानी पी तो वह कहा जाई आ गया अमासे में जाई जब रागहो को मचली पसीना पी ए सनुमान जी का जब करे अमासे में गहा तो मकरद्धोज कई से पाइदा होईगे अगर मुँदी की बात गल्ट है महाभारत रमाड की बात गल्ट है तब माल नेंगे कि डंड की कहानी गल्ट है अगर उस सब सहिवर तो डंडा बिलकूल रखीकत बाय कि माने के पड़ी ऐसे चाहिए यह अगरत बी और बालमीक महराज कुस से कुस्क पैदा कई दे एक ठेक कुस्य से कुस्क पैदा होई गहाँ जब खर पाती से लड़ी क्या पैदा हुई सकते हैं तो मुहे से लड़ी क्या नहीं होई सकते हो जब काने से जनम होई सकत करण जैसे जवान का मा रधी के तो हम तो मुहे से बताए ही वारे उजाला राम लक्षिमड भरस त्रुगन स्रिंगीर इसी फल दिए रहे तीनों रानी के उखे फल खाईं अब फल खाईं तो कहाँ गा अमासे में कोई अगर भोजन करता है तो कहाँ जाता है अमासे लजाएगा जब फल गरहर की तीनों रानी तो अमासे में गया तो कौन पैदा हुए राम लक्षिमड भरस त्रुगन कैसे पैदा हो गई जब फल खाई से राम लक्षिमड भरस त्रुगन पैदा हो सकते है तो डंडे से बच्चा नहीं हो सकता है इसका मतलब रमायर बेद पुरान सब कुछ गलता है जब रमायर बेद पुरान कलता है तब हम मानेंगे कि डंडे से बच्चा नहीं पैदा होगा रमायर बेद पु कि अदे कि अधिक भी भाया आप एक तरग देदिया जो सचाई हो आप कर दिये उनकी भी बात सही है आप जो बताए भी सही है अगर दोनों की बात सही है तो दोनों की सही है अगर गल्द है तो दोनों की गल्द है इसलिए जो सच्चाई हो जो सच्चाई है इसलिए जहां भगवान का चमतकार है प्रभू की कृपा है वहां कुछ भू हो सकता है सब मानना पड़ेगा जब तुलसी दाजी रमाइड में पन्ने पन्ने पर लिख दिये तुझे उनकी बहुत सही है तो डंडे से बक्चा क्यों नहीं हो सकता है इतना बलसाली करन जब काने के निके रिखे हैं काने से जनम लहीं है तो कहो हमको मुहेश पैदा कराए रभी भीया के तरप से एक सोफ रुपिया बहुत हो सुभा सिर्वा सुभका मना जाओ इह मार जितना साथी हैं आप सब जितने सुभशिनतक भाई हैं यह आप लोगों का प्यार ही अजीब है कहन भाईया कान डोंड तो सुन लेन लेकिन इसन जैसे सुनाए रहे हैं इसन फिर सुनावा लेकिन ना भाईया हाँ एक डंडा सदेखत है कितना बवाल हुई है इतना प्रमार देए कि परा है ठीक भाई ओट ठोजी के कहाने आप सबके बीच में है बाबा हाँ भी रसक अंदाज होई चला बाई समय लगे फिर हांसर सुनाई हुँ हम अरे सब सब नमन तुम करमा भारती ए रोद में तेरे लखों सुभत लाल है चरण बंदला करती सागर कि लहाई तोड़ी ही वाले तला खाल है तरसर उमर सेल है या भूसर बने तोड़े या मेरी तिकी धार रंपती है दलगा ओकी तुर्बान यों से अजादी मिली तुके का महर जिज जुपा योग कि बंदा हमें आपको गर्व होना चाहिए कि हम आप हिंदुस्तानी है हिंदुस्तान के बासी है हमारा राष्टी युद्वज दिरंगा है तोड़ी को बड़ा बाद अरे उठो मुसलमा नमाज पढ़ लो अभी मेरा सर अज़ी है हमारा राष्टी युद्वज दिरंगा है हमारा राष्टी युद्वज दिश्याम यादो कहन भाव आई गए जुनूर पैदा हुई यदि तना तर्क सुनली हम कि हम खटिया पर से उठके भाग के चलाएए जब सचाई जलग पड़ी थंका मजबूर हो इस परक हम जाई तुरंट उत्सा बर्धन करी गनस्याम भया के तरप से 101 रुपिया बहुत बहुत धन्वाद सदा खुश रहें आप सब भगवान की कृपा आप सब के साथ में सदे जुड़ी रहें बहुत बहुत धन्वाद उठो मुसलिमा नमाद पहलो अरे अब ही मेरा सरिक टटा नहीं है अरे दियाँ सहादत हुसैन ने जो अरे दियाँ सहादत हुसैन ने जो ऐसा कोई दियागरी है दिया सहादत हुसेन ने जो ऐसा कोई लेकिन बड़ा सुंदर भावल कहानी में भाव है कि सोते शेर की मोच पकर कर का जी चुहिया जगा तिया है को पे सोते शेर की मोच पकर कर refugee जड़ा है परमसमानी दाद्रणी बबू स्री रांबर न्यादो जी आपके तरब से 101 रुपिया साथ में आप भीया संतो से अदो जी भाव का सम्मान किये तरक का जबाव का सम्मान किये 101 रुपिया बहुत हो सुभासिर बाद हो बड़े भाई अमर नाथे अदो संकरपुर से 101 रुपिया के पाउन पुर्सकार मंगल मैं हो भी या जय हो कहानी के शुरूआत नजम के लाइन में कहना हुआ और बढ़तनी के चूरे अभिमान की आप चूरे अभिमान की आराम ने दसकंधर का छुड़ाया च्छता जहां पोरस ने सिकंधर का सीस्ते मूर का पलिकरन ने जुकाया सा तह से अपने भीर सास को च्छताया कंदे मातरम का गूजिता जैनाद रहे छुके न जंगा हिंद सदा जिन्दा प्राद रहे हर्याना सूबा महिंद्रगण की दास्तान सही प्रांत हर्याना की कहानी है महेंद्रगण की दास्तान बाबू जी जिस स्थान पर आजे देश्भक्त का परिवार है संकर सिंग का परिवार है जिसके पिता इस देश के लिए कुर्बान हो गए हस्ते हस्ते इस वतन के लिए अपनी सीमा के सुरक्षा करते करते आज इस दुनिया में सहीद कहलाई बाबू जी एक दिन संकर सिंग अपने महतारी से पूछे लगे कि माई हमरे बाबू जी कहां है हमार तो माई बतावे लगी हूँ है गीतबा बढ़ी संदर लाइन बाँ लेकिन संकर सिंग की मांग अपने बेठे से बता रही है कि लाल अगर पूछना चाहता है तू कि तेरा बाप कौन था तुम मैं बता रही हूं तेरी मां बता रही है रहलjach पीदा टो अरे वने गये फरिष्कन हां रहले पीदा दो अरे बतानिके बाल था आरे हो तो यादनके ब कर माले भाली है ओडिके सो ये था भाल शिके खुना आरे बता रही हूं रहले पिता तोरे वतन के फरिष्टा ओर ही के सोए कफनवा सीचे खुनवा से अपने बातु समय की है चली कहत्तर में जंग की आमत ही होगो सहीद बनलबो समाद ही याद सहामत करी हिंदूस्तनावा फान सहामत करें बनलबो समय की हिरक राओन बनलबो एतर्या भ στο दासुमा बाह सीट कौना से अपनावा इत प्bonनवा इत बातनावा इत गोलन वान चली कहत्तर में जंग किया भी और वो गए सहीत बनल बाग समाधी याद सहादत करी हिंदुस तनवा चड़ावे लिस्रदा सुमनवा सीचे खुनवा सयापन तेरे बाग होई साधहरण इंसान होकर दुनिया से नहीं गए देश की सेवा करते करते सीमा की सुरच्छा करते करते सहीद हो गए वतन की रखवाले थे तेरा बाप कोई और नहीं एक भौज की जवान थे बेटा तुझे गर्ब होना चाहिए तुझे एक सहीद बाप का पुत्र है सहीद बाप का बेटा है संकर सिंग है लेकिन की माई हमरे बाबुजी के नाम अगर इतिहास में बाओ तेहीं बेटवा के नाम हमरे बाबुजी के बगल में जुड़ी हम भी सिमा के रखवाले बनेंगे हम भी सिमा के प्रहरी बनेंगे माँ हम भी फोच का जबान बनना चाहते है माँ कहती है बेटा मुझे अपने याप पर गर्ब हो रहा है कि मेरी कोख में जो अवलाद ने जन मिलिया उभी देश का भक्त होगा फोच का जबान होगा मतारी से संकर सिंग कहे लगे का कहे लगे गीत हुए बाँ कि अरे गोरियार संग गोरियार संग हथवा मिला क्या चल नहीं चसमा लगा क्या कि अरे जन मिला क्या कि अरे गला क्या है उरे जन जन म संकर सिंग बोल पड़ता है कि एमा बनल यर्मान बनल यर्मान ही है मन माही माही बन बहम सिपाही माही है हुए दिल में ही है इच्छा कर देश के सुरच्छा कोला बारूद कोली बारूद बम हमके चाही माही बन बहम सिपाही माही हुए देटा कहती है धन्य है तू लाल अगर तेरे दिल में ऐसी भगती जागी है देश के प्रति भाउच का जमान बनना चाहता है तो मुझे मंजूर है लाल तेरी मा आसिरवाद देती है बेटा कि तू फोज का जवान बन बेश में नाम रोशन कर लाद संकर सिंग बाबूजी धीरे धीरे सयना हुआ पढ़ लिक कर वांट निकला थारम भर दिया आखिरकार फोज में भरती हो गया बेटा धीरे धीरे बा ब्यूटी करने के लिए देश की सुरक्षा करने के लिए बाबूजी तैयारी कर दिया और जिस समय सीमा पर जाने लगा हूँ मन में बिचार आता है कि क्यों ना जाके अपनी दुल्भन से एक बार पूछ लें कि मैं सीमा पर जा रहा हूँ हीर यायल पसंत रितु हीर यायल पसंत उडेला गार दिरे मोरी देहिया भाईल बा अर पियार हार दिरे मोरी देहिया भाईल पसंत रितु है कि अरे दृह संकल अप मन में अरे ठानी चाले हो नाहर सिमावा कि ओरी सीना तान चले हो राष्ट सेवा करता पीता ला कुछ सालका पडल पिवा है यायल घरवों से हालवा वीरे वीरे वामुजी संकर सिंग को देश की सुरक्षा करते करते सीमा की सुरक्षा करते करते समय भीता कुछ आखिरकार संकर सिंग की मातारी बुड़ी मातारी कहूं अपने बेटवा के बढ़िया रिस्ता ढूड़ के बिवा हता है के लिन और येक पाती लिक भेज़त हैं कि लाल हम तो आर साधित हैं के ही यही तारिक के बेटवा तु घरे आजा छुटी लेके मतारी के हाथ के पाती पाके जोनी समय संकर सी पढ़त हैं संकर सिंगे पाती पढ़ियत कहे लेगी अपने धिकारी गण से जाके छुटी पास कराए अपट है अपने घर पर आ गया जो तो महतारी के दिल गदगदभा कि आज हमारे घरे में नाती भबार मार बिटवा होई तो कितना खूस हो जाई संकर सिंग पुना फिर पत्र भेजती है बेटे के पास की बेटा तुमारे लाल पड़ा हुआ है तो जब संदेशा पाया तो छुटी लेकर फिर घर पर आ गया जब घर पर आया संकर सिंग अपने बेटे और परिवार के साथ में जीवन बिता रहा है बाबू जी वही समय सीमा पर कुछ आतंक बादियों का हमला हुआ कुछ घुस पैठियों का हमला हुआ संदेशा आता है संकर सिंग के पास सीमा से संदेशा है कि संकर सिंग जितना जल्द हो सके तुम सीमा पर आ जाओ आज देश पर संकट आने वाला है सीमा पर कुछ घुस पैठियों का हमला हुआ है जोनी समय संकर सिंग पाती पावत भाव बोत का भाग टेरीक लाइन भाग निशाने परकस्मीर कारगिल अरे निशाने परकस्मीर आरे निशाने परकस्मीर कारगिल आओ भीर सपूतो मा की सान बचाने आरे निशाने परकस्मीर कारगिल जोनी समय जिस संकर सिंग पत्र को पाया बाबुजी आज पूरे बतन में रोम रोम में देश भक्त का जुनोर सबार हो गया कि तेरी इतनी बड़ी जुर्रत आए पापी तु हमारे देश पर आक्रमर कैसे किया संकर सिंग आज पुना फिर बैबू जी सीमा की तरफ तयार होता है कि जब तक संकर सिंग के बदन में लहू का एक भी कतरा राग मजीते जी तिरंगे का सम्मान नहीं जुकने दूँगा वे जमान चल परता है सिमा की तरफ बोल परा संकर सिंग बोलता है क्या बोल परा इतना हुनर पैदा हो गया जज़बाँ पैदा हो गया देश के प्रति खोकर के दवलत मिल सकती जट नहीं मिलती खोने से पहतर है जग में मर जाना दुस्मन के आगे रोने से संकर सिंग बुला ऐ पापी लाखों है बीर सपूत जहां तो उसको आख दिखाता है सेर की माद में घुसा है पापी अंत में तू पस्ताएगा मारेंगे भूक भारत वासी घोसला तेरा उर जाएगा अए पाप पाकिस्तानी जितना तुम्हारे यहां की अबादी है उतना हमारे सैनिकों की हाथ की परसादी है क्या हो समझता है तू अपने आपको आखिरकार बाबु जी संकर सिंग तो रम द्यूटी पर तयार होता है पिचार आया मन में क्यों ना सीमा पर जाने से पहले हम अपने दुलहन से एक बार मुलाकात तो कर ले नई नवेली दुलहन के सामने जोनी समय संकर सिंग जा के पहुँचे दुलही आख में आशू लेके खड़ी हो गई कि स्वामी पिया आप सीमा पर जा रहे हैं स्वामी तेरे आँख में आशू सोभा नहीं देती क्यों रो रही है तु अपने दुलहन से कहता है क्या कहता है किया रा धुला नीप उड़ा ली हरा ये जहज यंग उड़ाईदा हमार पाउजे बराज ही रा संकर सिंग अपने धर्म पतनी अपनी दुलहन के सामने कहता है क्यों रो रही है ना ना रो ना कमा लीग न यहनी से अरे कमा लीग न यहनी से पहावा न पानी पठावा हमी के जलती सिमावा पे रानी प्तावा जलती हमके सीमापे रानी जा कठोर जन दिखावा सरिस्ता हमहन सिपाही के मटिये से दा मागेली प्यासी धरा कुर्बानी पठावा हमके जल्दी सीमा पे दुलहन कहे लिगी कि स्वामी जाएं जाएं अपनी दुलहन से बिदा होकर पिचार किया क्यों ना मैं जन्म देने वाली मा से आसिरबाद लेकर फिर सीमा की तरफ जाएं अपने मातारी के सामने संकर सिंघ पोचा कि मां तेरा सिरबाद चाहिए बेटा लडाई पर जा रहा है सीमा पर जा रहा है तुम मा कहती है क्या कहती है कि अरे जमाने कि दीवार तो दीकामर सुर्गि, भिर समराट दब्ता राम देव जी गए कि अरो जमाने की दीवार सदा तूतती है तो महबद के मदू हो सारे पानी के आगे जमाने के आगे वार आपनी के आगे अरे मेरा दिल दिवाना ये सनम तेरे उपर नहीं जोर कोई जवानी के आगे संकर सिंग महतारी से कह लेगी कि माई आपका आश्र बात चाहिए माई बोल पड़ी के बेटा वा बेटा आज मेरा दूथ का खर्च तुने अदा कर दिया अरे तु देश की सुरच्छा के लिए तयार है लाल सिमा की सुरच्छा के लिए तयार है तिरंगे के सम्मान के लिए तयार है मुझे घर्ब हो रहा है कि मेरा बेटा एक देश भक्त है फाउच का जवान है चल लाल मेरा अशिरबाद तेरे साथ है अरे फाउच बन जाओ अब फाउच बन जाओ अब फाउच बन जाओ ऐ मेरा लालन अरे तेरे दिदु आये है मांता तुम्हानी अरे फाउच बन जाओ अरे फाउच बन जाओ अरे फाउच बन जाओ अए मेरा लालन जैती दुआये है मांता तुम्हानी अब तिखाना समर में अरे तिखाना समर में तुम्हे सवरिये अपना और अच्छाथ करेंगे बिधाता तुम्हानी दिखाना समर में तुम्हे सवरिये अपना रच्छाथ करेंगे बिधाता तुम्हारी बेटा मेरा असिरबाद लाल तेरे साथ है जां तु देश की सुरच्छा के लिए मां आदेश दे देती है बेटे को बाबू जी भले ही पले भले ही पले काल के गाल जाना मगर लाल पीछे कदम ना हटाना अरे जब तु कुर्बान होगा इस हले वतन पर तो गाएगी दुनिया ये गाथा तुम्हारी संकर सिंग तुरंत रवाना होता है चल परता है लगाई के मैदान में सीमा पर अजब सीमा पर पहुंच गया जवान अंत में बाबू जी तन को समार लिया और घुसपल्टियों को सामना होने लगा गोलियों की बोचार चलने लगी बाबू जी बढ़ी संदे लगा है माई हो ललनवा देदा अरो बैहिनी पिरनवा देदा तो सावाद के खा तिरी आपन जे सावा के खा तिरी आपन सोले के सुदनावद लेकिन बाबू जी संकर सिंधिस्मनों का सामना कर रहा है आतंक भादियों का सामना कर रहा है अरे गरी जे गलम सिल्यां कर ले कर जो गलमसिक्ट ― अरे उगले यगनिया पागी तरो गिलि में सोला उगले जमान की जमनिया पागी कर जो गलमसिक्ट ― अरे जो गलमसिक्ट ― कारगिल में 16 उगले जवानों की जवनियां भागी कारगिल में 16 उगले जवानों की जवनियां भागी गरजे गनमसिनियां भागी अरे बीरों की धरती भारत इतनी हां से साथी पाबो सुहागन के सिंदूर लाणे पाही में के राधी पाबो अरे सूर्य के की रनियां भागी करे याद वनियां भागी मात रभू में 16 चल जाई के के खुन पनियां भागी सूर्य के की रनियां तमाम देश द्रोहियों का तमाम दुस्मनों का सामना किया संकर सिंग अपनी बंदो के सामने बाबू जी कई दुस्मनों का अंत कर दिया कई दुस्मनों आतँकबादियों का सफाया हो गया इनकलाब जिनदाबाव की भारत माता की मारे को बिलंद करते हुए बाबू जी सनासन सनासन घोलियों की बोचार कर रहा है संकर सिंग पापट के लाइन में कहना है अरो डटे समर में नाहर सीना पान सान ना जाई हो अरो तन पे लाखों हो जई है कुरबान सान ना जाई हो आखिरकार बाबुजी अंत में काइपटन विस्नोई के निर्टुत में देख रेख में आज बाबुजी लड़ाई हो रही है संकर सिंग के साथ हुआ क्या हूँ पिस्नोई के निर्टुत में मची खून की हो ली हो आकर संकर सिंग के सीने लगी है एक गोली हो सहीद हुआ है देज चन गर्मन अधिनायत गुझे दान सान ना जाई हो संकर सिंग बाबू जी आतंक बादियों का सामना करते करते कई घुस पैठियों को देश द्रोहियों को जब ठिकाने लगा दिया आखिरकार एक गोली संकर सिंग की सीने पर आकर लग गई और संकर सिंग इंकलाब जिन्दाबाद भारत माता की तिरंगे की जे जेकार करते हुए बाबू जी सीमा पर सहीद हो गया वो देश का जवान जब सहीद हो गया तो तमाम सीमा के रखवाले भाउज के जवान संकर सिंग के वाडी को उनकी लास को लेकर घर की रवानिगी की ये घर की तरफ क्यों न संकर सिंग के पार्थो सरीर को इनके गाउं में इनके मा और उनके दुल्हन के सामने बार लेचल के दिखा दें आलहा में कहना है यह चांगीर धन के खातिर मरी जाला कोई अबेश्या मिल्यन खातिर देता कोई पेश्या मिल्यन खातिर देता कोई तो गज कफन खातिर मरता है कोई अरे होता है होता है सिपाई ही वतल पे कुरता लेकर के लांसे आई गए दीजे गवा इस्थिरी सगरावाने उमने तुपा अरे तु लहीनी अरे तु तु पिया के सुरती का सावन भादो अखिया से बहे या रव्या अरे राश्टी समान से जलावल जाई लसिया अरे तु या मतारी कहली सीना तु लूर का इन खंड सुना उजाला जी से दुलहनी खातिर मरी गए मरो ते देश के लिए मरो वतन के लिए मरो लोरिक तमाम लास पे लास एक लुगाई के कारण तमाम जने के लास पे लास गिरा दिये एक लुगाई के लिए लेकिन संकर सिंग कुर्बान हुए देश के लिए ती रंगे के सान के लिए अपने वतन के लिए अरे मरना है तो वतन के लिए मरो कहा जाता है मिटे जो ना मिटाने से निसानी उसको कहते है कटे सरदेश के खातिर जवानी उसको कहते है संकर सिंग के बुढ़ी मतारी कहे लिए कि वा रे बेटा जिस राह पर तेरा बाप गया दैस के लिए सहीद हुआ आज इतिहंस के पन्नों में पिता का नाम दर्ज है मुझे गर्ब है मुझे इस बात की खुशी है कि जिस अस्थान पर बाप का नाम लिखा जाएगा उसी अस्थान पर सहीद के नाम में मेरे बेटे का नाम दर्ज होगा दुनिया मेरे बेटे की गाथा गाएगी भीर दैस सबूत की गाथा गाएगी धन है लाल जो तु मेरे कोख में जन मिलिया मा बाबू जी बड़े गर्ब से कहती है क्या कहती है आखरी प्रमार में मोः काफ नाहे, कि भी पिगणि एप आगे पुरी मतारी कह रही है कि गवरों गरिमाद खानों दान के नहीं बिगड़ी बनी है गोधी के ललनवा सीमा के पहरी मेरा बेटा भी सीमा का जवान बना फाउच का जवान बना वेसे जिस समय मेरा नाती जो मेरा पुता है जब पढ़लिक कर नाम आगे बढ़ेगा उम्र बढ़ेगी तो मैं अपने नाती को भी देश के सपूतों में फाउच के सीमा पर बबू जी फाउच का जवान बनाऊंगी मेरा नाती भी फाउच का जवान बनेगा पर वारे मा कहना है ज़न है किस्मत यह सालाल जो मेरे गोध में आया चला पिता की राह पे मेरे गोध का करज निभाया पाया सरगी में ठेकन आँवां सीमा के प्रभवा वारे बाबुजी, इस धर्ती पर इस भारत भूमी पर हमारे देश में अगर ऐसी माम अगर रहेंगी तो हमारे देश में जवानों की कमी नहीं होगी बाबुजी आतंक भादियों का हमला नहीं होगा, हमारे दिरंगे का सम्मान नहीं जाएगा आईसी मायों ऐसे लाल जब तक हिंड में रही हैं यही सरजमी पे पापी कब हुनत पाउ रख पाई है अईसी माता इसे लाल जब तक हिंड में रही हैं यही सरजमी पे पापी कब हुनत पाउ रख पई हैं मारा जई हैं दुस्मनवा सीमा के प्रहरी यह भाबुजी यह फोजी जवान देश के सपूत के कहाने आप सब के बीच में वीरस का परसंग हुआ जए जवान जए किसान भारत माता की इंकलाग गुरू भिहारी गुर्गनेश कहे धन है भारत देश पचल चंब्रिकाउ सरगबसे पासत गुर काया देश निशाने पर कासमीर कारगिल भारत सीता रोम के गुजी सदातराने निशाने पर कासमीर कारगिल भारत सीता रोम के गुजी सदातराने निशाने पर कासमीर कारगिल ये एक लाइन हाए ए एतनी खड़ी बोले के बाद और रजन फपनाई से और बढ़ाताने कि गुरू केवा मोरि नईया तास करता है कि स्वामी खेवा मोरी नईया अरे जात बही स्वामी खेवा मोरी नईया जात बही गुरू खेवा मोरी नईया चाधर लईया थे वाय मतर वाला हेज़िके परवा लगावा सही गुरू क्थे वा मोरी नईया जात बहीं क्थे खेवा मोरी नईया अवर्नивать को किसे उते हैं कि आपने को कि आपने को ऩानी सोह अ ? अवर्न्म सब्स्रोच ऑजा जो अपने के गहत जा जाइघ वस्छाय को इस अभा सबीप्लबर Reals खेई के परवा लगावा सही इरभी भीया के तरफ सी क्यावन रुपिया लेकिन कर अलग फरमाई सहिवा अलग रहा ले जाए उतारे गुरू बयाग हाट तो गुरू समरत मारी बाहा गही स्वामी के वा मौर दरिया जाद बाइने गौरू के वा मौर दरिया यह ले बालो अजए वा मौर करेध दARK तरबंस मौर कर दभादा बालो यह लूटर बालो देखा होरां आज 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 गुरु खेवा मोर नईया जात बही आवा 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 कि कल्जुगी गीट चार लाइन के बड़ी धुन पुरान बाम आए हाए हरे अबना मिली ये भाईया अबना मिली ये भाईया अबना मिली ये बहुत पहले खियार आज कल थे बिग्यान इतना प्रगत्प बाद साइंस के जवाना भा पैसा होई जवन जवन हाई बरेट के नेनुवा मार्केट में की चार्ठ लाइले ये ते निहुर जा कहां ये भाईया अबना मिली ये नेनुवा के पारकारी ये भाईया अबना मिली नेनुवा के तरकारी ये का पंधारी गुरू जी गावा है दद्दा कैलास कहन पंधारी भाई नेनुवा के तरकारी तो नहाए वो ले बैया लेकिन आज का लेक चीज बहुत मुश्किले इस मिलत बाद कहे नबना मिली ये भाईया अबना मिली पंधारी भाईया बना मिली उहले सी घियला कैसोहारी अबना मिली देशी घीना के सुहारी अबना मिली है खैदर अली के गुरू जी रामधार धन है रामधार यादोधी जूसी वाले रामधार जी कुछ लगई बोली गये हैं कहाई हरो राम कहाई दया जननी कहाई धीरे धीरे ना रधिया हां का मरिभावानी धीरे धीरे ना काली कल कत्थे की मईया कहाँ हो कली कांपर उपगार खेवा खग यो खब पर वाली नई आतासी यहाई कायात्री गवरी गवरेश गुण गावत यहाई सकल सलसार घट घट के बासी यह बाबा तो होई तहे सक्पालन एहे सक्पालत खगाल पिर आज समापन के तरब बाद मास्टर अगर तोरे दिल में कुनों कचट हो तो के निखाल सकला अब इन टाइम बाद दुशार मिनेट कर आई ने बटाके क्या वात है मास्टर बड़ा परिया गीत बजावलन को बजादा इस चंदू चर्चा हूं अपने में लाइब पर आवा माईचर बड़ा परिया गीत बजावलन टाइम देखके भुरारिया का टाइम बाद देखी यमान का आवाज जहां कहीं भी तक पहुचत होई जे करे कान तक पहुचे तो कोई सुकून मिले ए आत्मा रूपी दुलहं उस परमात्मा रूपी दुलहा के बारे में सोचत्मा बिशार करत्मा का गरत्मा माइचर सांग हाँ मुच्परी है बारे इंगलीस ता मकोन गाता है क्या बाठे ए आत्मा रूपी दुलहन अपने पत्ती परमेशोर के बारे में सोचत्मा बड़ी उच्छी बात बाजरा गवर करेंगे काश्य माइचर सांग आई है आनवया हमरो सैया हम जमया नाई आई है आनवया हमरो सैया हम जमया नाई आई है आनवया रती पाल या दोजी घर मालिक आप बड़े भीया जी के तरफ से ए भजन के भाव पर एक से गुर्पे का परश्कार देके आप सम्बान के लन बहुत बहुत प्राम आशिरबाद के चा रही शब भाई की नमस्ते प्रामबा लगी कहना है ये कोलबा आई हा आनवया हमरो सैया हम जवन्या नहीं आई हा आनवया हमरो सैया हम जवन्या नहीं आई हा आनवया हमरो सैया हम जवन्या नहीं आत्मा मतावत वाकोत बासोचत वाकोत हमार पती पर में सो रही है तो हम जाईबना अगर कहीं जबरी केके लेके चली है तो जाये के चली आप एक काम और ना कर बेका क्यों तनों जो खोदी है ख़दी है आओ ली गुद गुद आई है जो तो अगर कोद गुद गुद आई है जो तो तो जो खोदी है जो तो बोल बोकर अब जाए साखी बोल से हम समया ना ही आई है आनवया हमरो सैया हम जवया तरक आई है जोड़ाए साथ स्कंपान आई है जो उुद आई है जो पली आई है आई है जो खोद आया है जो तो हई मैं आप ए जो जो पिशी खोद रही आई है बढ़े भीया बिराह के बहुत ही अच्छे गलाकार आप हैं शीयारामयादो जी ऐसा सीतारामयदो सोपरी-स्टार सीतारामयादो जीicles Cool AM3 we %1 आप बढ़े हैं अब प्रशकार मलकि हमरा वदस्त आशिर बादवा बिराज अगत में वहीर हम सबसे छोट बनी आप लोग हमसे बढ़ बनी तो देखी तमाम गीत आप लोग यूटूब के मादेम से सुनी ला आपन प्यार दुलार देई ला मास्टर साब को लोग गीत के संकेत कहीं चाहत हुआ कर देखा मिजाज का उना गीत पर बने ला माइचर बड़ा बड़िया गीत में उलन पहिला का जमाना रहल एतना गारी घोडा का चलाना नारहल पहिले का लोग बराती जाएँ तो पैदल जाएँ आज का लोग बराती जाथ हो वो तब बड़िया तेल चाही बलीया शैंट चाही लेकिन पहिले का पुरणिया दादा लोग क पारे पनी मही का तेल रखाँ तहो लोग का मजबूरी रहा आये साबुन ना पौँँ चीलर कर जाएं साबून ना पॉझ चीलर का ओला हो अठोगणी या दादा जब पराती चले ना तेठ्ट लोहबन्ना ले ले आपन जुतवा निकार के दादा लोगों ही लोहबन्ना में टांग ले अलोहबन्ना के कनियां पर रखे है जंगियां घरे पहीनता है नरल है पहा लोग तो ख़ये नंगे चले फिस वादमी महकत हो लोग निगोटा पहीने भगई पहीने कंपड़ा में काम चलाई ले अच्छा इलोग निगोटाना समझी है ऐसे ब्राइनस सबाइल हूँ हमार मार्च्ट्रे का तो शुआ हो तो यह संजयत हुआ लेकिन आज कम पपड़ा फैसन हो गया तो दादा लोग जो परतिया में चलें तो आपन सरहाद पार करें तो ये तना मिजाजी लोग रहा हैं ये लोग कहां लग कि आज के लईका भीगडगल हों आपन सरहाद जैसे पार करें देखाए दूचार गो महरारू जहां घास देखते हैं कहां देखा बाढ़ा के लूभाईया इब बडा सो लाल पीयर पहीं लेवाणी आप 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 यहीं लोग आपना कहां यह सत्वा मेरल ले तो पहले कम मेहर रूआ कम ना रहें दादा लोग उनकी देखते हैं उठके लगए तान तो रहें आए हाए जानले भी अरे के कहला है बुड़ाव लोग कहां कहां देखा भी बहु रही इक उनों गाउं से बराती जाती हो आई बुड़ावा सब पगलाईल हो वें का और यह तो यह तने में ना हाँ धोती उठा कर सुरू का देने का सुरू करें के तु सही सही बतावा अहां माश्टर सब तु बता दा पुरा लाए गलती को रही है माश्टर आप लोग कंफियूज मत होई हां गलत बात नेखे बुड़ाव ताता लोग धोतियां उठा ले आउठावे कहां ले पतावा एट ठेगुना के उपर एए पर ले उठादे तब लोग कर जब करिया एक उपरा उठावे धोतियां तब देखावे शुरू करें अगा सब्सक्राइब तो इतना बड़ा बड़ा घुगुरू लगल अपते जमाने खतम होगल बड़ा कंदेखे के मिली जेके लोग जगियां करनाज कहां यहां सही आले जगिया औु घुघूळु वाला व्लब ड़ा धोतियां में छुपव ले रहा है अवे के जब मेहरारून के देखा तो धोतियां इसा ही उघार के खेकर के अजय कमरियां में बाद ही के सुरू कही से करें के हम गाई के बतावत बनी जे मिजाजी होई अपने मं मुट में सोच लें वह वाला अरे रंगाना ये भाई रंगाना अरे रंगाना ये भाई रंगाना बाद म्सां पेडा रंगाना टो डिप्प्रा रंगाना टाला ही बागाना गेडिवा रंगाना ये बागाना भुजी भीन हर यक वहात है कि अब तुछ अब तुछ तो यह थोरे में मज़ा नहीं खे आब आपन मज़ा देखाऊंए, तक कहाँ है काँ कहाँ आरे काकारी ये भाईया कोईरी बिना काकारी गारेरिया बिना बाकारी माझी बिना मच्छारी परतले तब लगती सरकाद आदा उठ है उहो आपन धोती पकादे कमर में बाध है कातोर महत्त बाद आभी कमर पे हाद धाई के कैसे कहा माच्छार साथ अरे हरावा ये भाईया हरावा माली पिखना हरावा तुहार पिखना पूरावा माली पिखना हरावा तुहार पिखना पूरावा अहिरे बीना हुरावा चला चला चलाई अगित बाद जो ने गीत के स्वरगी हैदर गुरू गावत्रल यही गीत में आप लोगन का बहुत जादा फर्माई साहिल चाहत भैल का ऐसे यूटूब पर हम सब भाईन का कमेंट पढ़ीला तो लोगन का बिशेश तोर पर इमांग भैल की कुछ इलहाबादी लॉंग वेज में उजाला गाई अच्छा तो उजाला तो याजमगर के भासा जना थी बोलत पनी एला गईला खैला नहीला आप हमके इलहाबादी तरी शीखाई के पडल गोरुजी तर लीख दाला लेकिन सीखाई के पडल मैं मिहनत करें के पडल दुईये चार सब्द बोले के रहाए लेकिन बड़ा हमके कठिल लगला तेका जहां का भासाओ के वो ही कसूट करेला जहां का देश जैसन देश वो इसन भेश तो आपनोर के बीच में घमार गी ताइलबा कहना है आई अर्छा को रामार जुलानी अर्छा को रामार जुलानी साडी लाहाराय हो जाको रामार जुलानी यही में हम गवली, कोनों बेतवाप पतो माई बाप के अलगा कधहलन, ए बाभू, माई बाप पेटी बेटा पैधा करलन, बहुत बड़ा आर्मान लेके, हमार बेटवा बाप हमरे बुढ़ुती का सहारा बनी, लेकिन जैसे बाभू, बिया भाइल, बेटवा पतों मिलके अलगा करलन, माई बापू दुआरे बाइट के आख से आशू बहावत हुआ जे भाई के गीत सुने के रही आप यूटूब पर सुन सकीला हमरा गुरू जी के कमपनी से बाँ पी यल म्यूजीक तो माई बाबू रोवत हुआ कैशे माईटर साथ अरे कारे जा पीटें बापाई अरे कारे जा पीटें बापाई बेटाव ना आला गाए हो कारे जा पीटें बापाई माई खाले सुखल रोटी में हर चापई प्यपसी माई पहिने से माई पहिने फातलो गर में हर पहिने मितसी में हर मोगा बाई के चूलँहनिय भूकत बाज को करे जापी तैंप पोई देखी पांच मिर्ट के गीत सुनी आप लोग शमय का गीत हमेशा समय से दोस्ती करें के चाहिए हमेशा समय कमार हो ले चाहिए कोनों भी छेत्र हो चाहिए जन्नम हो चाहिए मरन हो चाहिए गवईया हो हर जगाई समय की ही मार है बड़ी इंपोर्टिंट लाइन बाण के धर्ती पर समय कोई के छुड लस नहीं चाहिक यो कितनों03 बलवान हो चाय क्यक्तनों बड़ा धनवान हो कहना है कैसे देखी एगीत के श्वरगी बेचन गुरु अपने जमाने में बड़ा लहाई के गावत्रलन श्वरगी बेचन गुरु का अंदाज अलग बाँ लेकिन इह हमार अंदाज बाँ कर्शे मैं चेर अरे आंगने में भोला भोला गे नवाये न न दो अरे आंगने में भोला भोला गे नवाये न दो बाजले बनाईया तू बाजले तू बाजले बनाईया लेकिन भाव प्रगौर करेंगे बाभू कभी जी बड़ी उची लाइन लिखलन। का लिखलन। अर केहु नाही छोडल चाके भईया जहनावा। एक दिन जमीन पाडल चोड़ा ही के वहु नाही छोडल चाहे भईया जहनावा। एक दिन जमीन पाडल चोड़ा ही के वहु नाही छोड़ा ही के वहु नाही छोडल चाहे भईया जहनावा। सबही के प्यारा होला जानावा परानामा अच्छा इस देखी दुलहा और दुलहिन के तरफ से तरह थे शुटल है यहां रही है गवरे यहां और कहा रही है का बिदेश से लिए हैं का हन्मुन मुना वे इपागले हुआ देखा लागडाउन पुरा या सर आपन देखो लेबा एक से गुर्पए का परशकार मातारानी रक्षा करे हर मोहर पे द्रक्की मिले माईश और सती करे कि दुनों जने के बीच में जटके से तिसरा याजा वो कुने गाउं से हो कुनों गाउं से वाला अब ये पागल आदमी से के बतियाई आप लोग समझत हुआ ना तीसरा कम मतलब सोहर के बिवस्था बतावत बनी जब तीसरा याजी है तमान सोहर भी गादेई जब सोहर हो जाई तो आप लोग समझते हुआ फिर लईका सेयान होई फिर वो कभी आयाई जब लईका का बिया होई तो यहो लोग कभो सास्तसुर हो जाई है मास्टर साब कहना है इन नाम करण करथ हुआ का भी याँ सोहर भागा देई तो सोहर भागा आई तो सोहर भागा माहोल नानबा देखा थै या, बैग दौम सांती सांती में सोहर मजा न गई tiet आम लईका हो यही तरो सोहर भागी आई कहना है हारी शंध साब राज से मुख़्ा मोर हले पाचन बत अखोके राजा पाच छोड़ा दिखाए पाचन बत अखोके राजा पाच छोड़ा दिखाए केहुना ही छोड़ा लचा के बेतावा में हरिया राजा के पहल लेक दिखोड़ा दिखाए पाचन बत अखोके राजा के पहल लेक दिखाए राजा हरी जन जैसन के समय नहीं छोड़ लस जे स्वपन में अपन राज पाठ सब विश्वा मित्र जी के सौप दलन अपने कल्लू डोम के हाथ भी कईलन अश्मसान घाथ पे मुर्दा फूके का काम कईलन लेखिन मेरे बाभू समय का चक्र चला राजा से भीखारी बना दलस इस लिए मैं बताती हूँ समय त्रेता युग में केके ना छुड़ ले बमश्चर साब लागल शेरी राम जी के दोधी का मेहानावा हो लाय तूट पाती पतनी के बढ़नावा लक्ष मर्जी चहला सीता जैहनाही बनावा लक्ष मर्जी चहला सीता जैहनाही बनावा सीता के पहरल बनको लक्ष मर्जी चहला सीता जैहनाही बनावा लक्ष मर्जी चहला सीता जैहनाही बनावा ए बाबू सीता जैसल स्वक्षिनारी के कलंक लगल शमय छोड़लस नहीं हो बाबू आखिरी कार में सीता को अगिनी परिक्षा देना पड़ा धर्ती माई में समय के पडलकाए बदे ए समय का चक्र चला समय का चक्र क्यों के नहीं छुड़लेबा अब देखी द्वापर युग में समय के के ना छुड़लस मश्टा मारा चाहत्रा हाला हो यारा जुड़त चाना आवा कारो क्यसी दिल में मचला तु भानावा या खिर में भान पारल करण के लेकिन दुनिया का माली जेके लोग छलिया कहेला क्रिष्ण भागवान चल के दलन अच्छाता क्रिष्ण भागवान नहीं उसमय का चेकर चला आखिर कार में करण को ओबान छोड़ना पड़ा लेकिन अब देखी कलजुग में समय के के ना छुड़ ले बामाश्टर साब अरंत समात कैलाया नार जबार बात हो जसावा के या वायर जापात क्रिष्ण भागवान चल समय का चल के ना छुड़ ले बात हो पार देसा अगरे सब हिंदुस्तान को छोड़ना नहीं चाहते थे लेखिनाखिकार में अंग्रे सब एक सर्थ रखते हैं गाधी जी जिन्ना साहथ तमाम हिंदुस्तानी बैठे थे अंग्रेयों का सर्थ था जिन्दा या मुर्दा नेता सुबास चंद्रबोश के आप हमारे हवाले कर देंगे तो हम हिंदुस्तान को छोड़ देंगे नहीं तो हिंदुस्तान को नहीं छोड़ेंगे पार देस के को उसके आपके हिवाले कर देंगे जब बात का खबर बादू नेता- सुमाज-संद-बोष के मिलल लापता हो गये आज कोंब नहीं चला ने está-सुमाज-संद-बोषी कहां चले गए कुछ लोग कहते मर गए तो मरे तो कहां मरे कुछ तो सुचना मिलना चाहिए आखिर जिन्दा है तो कहां है कुछ तो पता चले लेकिन आज तक कुछ पता नहीं चला अज द्याम मंदिर अंदिर बनवाओ एक आउर रुपए का परशकार मुरली भी आप पूरन पुरके धरतीशे बहुत दोत प्राम आश्रबाद कचारे शभाई इनकी नमस्ते प्रामबा अब दखी बरतमान में समय के के ना छुड़त भावा अरभ पिहारी गड़े से सब समय करावे यह करा से के ओभी पार नहीं पावे पिहारी गड़े सब समय करावे आये करा से के हुँ भी पार नहीं पावे बिरहा के सुनने वाले भीया बाभू फूरा हमार गाना गोले का मतलवी है भयल दो चीज जिन्दगी में आप लोग जरूर याद रखिये ना बहुत खुशी में कोनो वादा आप लोग कहल यही और ना बहुत जल्दी आप लोग निर्डे कोनो लिखल जाई एक बार समय के इंतजार जरूर कर जाई कि समय आई देखल जाई आप वादा कर लेंगे कि हम आप से पांस बजे मिलेंगे लेकि समय चाही तो पांस बजे ना उप पांस दिन के बादो ना मिल पई बार यह लिए आप लोग दो बात हमेशा कि अरे आवा प्यार लाल नागे छोड़ाल चाह घरावा प्यार लाल नागे छोड़ाल चाह घरावा भी रहा गवाई में पारे छोड़ा ही तो बात हमेशा घरावा प्यार लाल नागे छोड़ाल चाह घरावा बात हमेशा घरावा